हेलो मेरे प्यारे बच्चों, very good evening to all of you. स्वागत है आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का आपके इस प्यारे से channel Deepak sir maths and Doubtnut पर। बच्चों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास लेकर के आया हूं, जिसमें बेटा मैं आपको प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के कुछ वेरी इंपॉर्टेंट गुणधर्मों के बारे में बताऊंगा। बेटा ये टॉपिक ना केवल आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, बल्कि साथ में प्रतियोगी परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इस टॉपिक के अंतर्गत आप कुछ ऐसे फॉर्मूले देखने वाले हो जो ना केवल बेटा इस चैप्टर में काम आएंगे, बल्कि आपको आगे कुछ और चैप्टर्स में भी ये काम आएंगे। तो इसलिए मेरा प्रत्येक बच्चे से ये अनुरोध है कि वो ध्यानपूर्वक आज की क्लास को अटेंड करेगा। आज की बेटा ये क्लास आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, तो सभी बच्चे ध्यान से मन लगा करके आज की इस क्लास को अटेंड करेंगे। अब सबसे पहले जिन प्यारे प्यारे बच्चों ने क्लास को ज्वाइन कर लिया है, एक बार जल्दी से थम्स अप करेंगे सो दैट पता लग सके कि किस किस बच्चे ने क्लास को ज्वाइन कर लिया है। एक बार जल्दी से सारे बच्चे थम्स अप कीजिए, thumbs up everyone, thumbs up, जल्दी से बेटा थम्स अप करो। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग सभी बच्चों को मेरी तरफ से गुड इवनिंग। तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए सारे बच्चे, सारे बच्चे जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, फटाक से ज्वाइन कर लो यार, सारे के सारे बच्चे जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए क्लास को। बेटा आज हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन का चौथे नंबर का लेक्चर देखने जा रहे हैं, जिसमें मैं आपको प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के इंपॉर्टेंट गुणधर्मों के बारे में बताऊंगा। ये गुणधर्म बच्चों आपको बोर्ड में तो काम आएंगे ही आएंगे, इसके अलावा प्रतियोगी परीक्षाएं लाइक जेई, एनडीए, इनमें भी बहुत काम आएंगे। ठीक है। Health care and fitness, hello बेटा, हेलो। जल्दी से जल्दी सारे बच्चे ज्वाइन कर लीजिए क्लास को कि यदि जी एफ का प्रतिलोम हो जहां f एक फलन है जो समुच्चय a से b में परिभाषित है, इस प्रकार की f ऑफ x बराबर y, तब g b से a में परिभाषित होता है, इस प्रकार की g ऑफ y बराबर होता है x। मतलब जो इसका आउटपुट है वो इसका इनपुट बन जाता है, जो इसका इनपुट है वो इसका आउटपुट बन जाता है, ये होता है, ठीक है। अच्छा, यहां पर बेटा हमने देखा था कि एफ ओ जी बराबर होता है आई, एफ ओ जी बराबर होता है आई बी के, एंड जी ओ एफ ये बेटा बराबर होता है आई ए के, ठीक है। मतलब ये कि f of g of x बराबर होता है x के, जहां x बिलोंग कर रहा है समुच्चय b में, and g O f of x ये भी बराबर बेटा x होता है, बट यहां पर x बिलोंग करता है समुच्चय a में, ठीक है। सर ये बात तो हम पहले से जानते हैं, इस बात को लिखाने की क्या जरूरत थी? जरूरत इसलिए थी बेटा क्योंकि इसी के आधार पर हम बनाएंगे यहां पर पहली प्रॉपर्टी, गुणधर्म नंबर एक, ठीक है। गुणधर्म एक क्या होगा? देखिए बेटा, मान लीजिए हमारा फलन है त्रिकोणमितीय फलन और उसका प्रतिलोम है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, देखिए इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा बेटा, पहले गुणधर्म में पहला point sine of sine inverse x. देखिए ये एफ है ये जी है, तो sine of sine inverse x ये बराबर होगा बेटा एक्स के। अब यहां पर एक्स क्या होगा, एक्स होगा बेटा समुच्चय बी का अवयव, और समुच्चय बी क्या है, वो है बेटा जी का प्रांत। क्या है वो, जी का प्रांत है। तो इसका मतलब ये एक्स साइन इनवर्स का प्रांत होगा, तो इसका प्रांत क्या होता है, माइनस एक से एक, तो एक्स बिलोंग्स टू हो जाएगा माइनस एक से एक। देखिए बेटा मैं साथ में जो प्रतिबंध लिख रहा हूं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो sine of sine inverse x बराबर एक्स होता है कब, जब एक्स माइनस एक से एक के बीच हो, ठीक है। दूसरा गुणधर्म cos of cos inverse x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहां पर भी एक्स बिलोंग करता है माइनस एक से एक में, ठीक है। इसके बाद तीसरा गुणधर्म tan of tan inverse x, ये भी बेटा x के बराबर होता है, यहां पर x बिलोंग्स करता है कंप्लीट आर में। ओके, चौथा गुणधर्म cot of cot inverse x, ये भी बेटा x के बराबर होता है, यहां पर x बिलोंग करता है कंप्लीट आर में। ठीक है, पांचवा sec of sec inverse x, ये भी बेटा x के बराबर होता है, यहां पर x बिलोंग्स करता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत में। ठीक है, और छठा गुणधर्म होता है cosec of cosec inverse x, ये भी बेटा बराबर होता है x में, यहाँ पर x बिलोंग्स करता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत में। ठीक है, तो ये हो गए बेटा पहले गुणधर्म के अंतर्गत छह फॉर्मूले। ये बेटा पहले गुणधर्म के अंतर्गत छह फॉर्मूले हमारे बन चुके हैं। Sine of sine inverse x बराबर होता है x के, जहां x बिलोंग करता है माइनस एक से एक में। Cos of cos inverse x भी x के बराबर होता है, यहाँ पर भी x माइनस एक से एक के बीच होता है। Tan of tan inverse x भी x के बराबर होता है, यहाँ x बिलोंग्स टू आर होता है। Cot of cot inverse x भी x के बराबर होता है, यहाँ पर भी x बिलोंग्स टू आर होता है। Sec of sec inverse x बराबर x होता है, यहाँ पर बेटा x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। And cosec of cosec inverse x ये भी बेटा x के बराबर होता है, यहाँ पर x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। क्लियर बेटा? क्लियर? ये हमारे पहले गुणधर्म के अंतर्गत छह फॉर्मूले हो गए। ठीक है, ओके। एक से अनंत अगर ये प्रांत के अंदर नहीं है तो क्या करें? एक से अनंत, समझा नहीं बेटा क्या कह रहे हो आप? शिव प्रताप समझा नहीं क्या कह रहे हो आप? एक से अनंत अगर ये प्रांत के अंदर नहीं है तो क्या करें? क्या प्रांत के अंदर नहीं हुआ? अच्छा, यदि x इसके अंदर नहीं है तो बेटा उस केस में परिभाषित नहीं होगा, उस केस में बेटा ये परिभाषित नहीं होगा। ठीक है, देखो इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ये है, जैसे मान लो मैंने आपसे पूछा बताओ साइन ऑफ साइन इनवर्स एक बटे दो का मान क्या होगा, तो यदि आपको एक गुणधर्म नहीं पता होना होता ना, तो आप क्या करते, पहले साइन इनवर्स एक बटे दो का मान निकालते। अब ये आता पाई बाई सिक्स, तो आप लिखते साइन पाई बाई सिक्स। अब साइन पाई बाई सिक्स का मान होता है एक बटे दो, तो आप इस तरीके से लिखते। अब फ़ायदा ये है कि मान लो मैंने आपसे पूछा बताओ कॉस ऑफ कॉस इनवर्स एक बटे चार का मान क्या होगा, तो आप तुरंत बोल देना कि ये एक बटे चार होगा, क्योंकि हम जानते हैं cos of cos inverse x बराबर एक्स होता है। अब यहाँ पर आप कॉस इनवर्स एक बटे चार का मान ज्ञात करोगे, आपको तो पता ही नहीं है कॉस इनवर्स एक बटे चार का मान क्या होता है, तो आप तो फंस जाओगे। तो अब बेटा आपको फंसना नहीं है, ये हो जाएगा एक बटे चार के बराबर, क्योंकि x माइनस एक से एक के बीच में है। क्लियर? ये फायदा है बेटा इस गुणधर्म का। लिख लिया बेटा शिवम, बहुत अच्छे बेटा, बहुत अच्छे। तो ये था बेटा आपका गुणधर्म नंबर एक। ओके, चलिए अब चलते हैं बेटा हम गुणधर्म नंबर दो पर। गुणधर्म दो, ठीक है। देखिए बच्चों यहां पर हमने ये भी देखा कि जी ओ एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स होता है। अब जी क्या है, प्रतिलोम फलन, एफ क्या है, फलन। तो यहां पर जी हो जाएगा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, एफ हो जाएगा त्रिकोणमितीय फलन। तो इसके अनुसार देखिए क्या बनेगा, तो पहला बनेगा sine inverse of sine x. अब ये बेटा बराबर होगा एक्स के, बट कब, एक्स क्या होना चाहिए। देखिए बच्चों यहां पर एक्स क्या है, एक्स समुच्चय ए का अवयव है। अब समुच्चय ए क्या है, जी का सहप्रांत है। तो साइन इनवर्स का सहप्रांत होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो एक्स बेटा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होना चाहिए। ये बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये वाला गुणधर्म बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट गुणधर्म है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट गुणधर्म बेटा ये आपको याद रखना है कि sine inverse of sine x बराबर होता है एक्स के जब x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में हो, ठीक है। ओके सर, आप जब पहले ट्वेल्थ वालों को पढ़ा रहे थे लिख लिया था मैं सेकंड मंथ पहले। अच्छा अच्छा अच्छा, आपने पहले लिख लिया था, बहुत अच्छी बात है बेटा, ये तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो sine inverse of sine x बराबर होता है एक्स के, जहां एक्स बिलोंग करता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में। ऐसे ही सेकंड फॉर्मूला है cos inverse of cos x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहां पर एक्स होता है जीरो से पाई में, ठीक है। तीसरा formula tan inverse of tan x ये भी बेटा x के बराबर होता है, यहाँ पर x बिलोंग करता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू बेटा शामिल नहीं होते। इसके बाद चौथा है cot inverse of cot x, ये भी बेटा x के बराबर होता है, यहाँ पर x जीरो से पाई के बीच में होता है, ठीक है। इसके बाद पांचवा sec inverse of sec x, ये भी बेटा x के बराबर होता है, यहाँ पर x बच्चों, यहाँ पर बेटा x sec inverse of sec x बराबर x, यहाँ पर बेटा x जीरो से pi minus pi by two होता है, ठीक है। एंड छठा cosec inverse of cosec x, ये बराबर होता है बेटा x के, यहां पर बेटा जो x होता है ये आपका, ये x बेटा माइनस पाई बाई टू से pi by two minus zero ये होता है, ठीक है। तो ये बेटा गुणधर्म नंबर दो, sine inverse of sine x बराबर x होता है, जहां पर x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच होना चाहिए। Cos inverse of cos x बराबर x होता है, यहाँ पर x जीरो से पाई के बीच होना चाहिए। Tan inverse of tan x बराबर x होता है, यहाँ पर x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच होना चाहिए, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू पर खुला अंतराल है। Cot inverse of cot x बराबर x, यहाँ पर x बेटा जीरो से पाई के बीच होना चाहिए, जीरो और पाई पर खुला अंतराल है। सेक इनवर्स ऑफ सेक बराबर x होना चाहिए, यहाँ पर x जीरो से pi minus pi by two होना चाहिए। Cosec inverse of cosec x बराबर x होना चाहिए, x minus pi by two से पाई बाई टू माइनस जीरो होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आपने एक चीज गौर करी कि ये सब क्या है, ये बेटा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के परिसर हैं। तो जब पहले प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन है तब तो यहाँ पर x प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन का परिसर है, और जब बाद में प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन है तो तब बेटा x प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों का प्रांत है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते रहते हैं कि सर कब x प्रांत होगा कब x परिसर होगा। तो जब प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पहले आ रहा है तब तो परिसर होगा और बाद में आ रहा है तो प्रांत होगा। ऐसे आप याद रख सकते हो, ठीक है। अब देखो इसका फायदा क्या है। इसका फायदा ये है कि मान लो बेटा मैं आपसे पूछूं, बताओ sine inverse of sine pi by three का मान कितना होगा, तो आप तुरंत बोल दोगे पाई बाई थ्री, क्योंकि pi by three minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में आता है, ठीक है। परंतु परंतु यदि हमारे पास मान लीजिए इस तरीके से लिखा हुआ है sine inverse of sine two pi by three, तो उस केस में इसका मान क्या होगा? Sine inverse of sine two pi by three लिखा हुआ है, तो उस केस में इसका मान क्या होगा? क्या ये टू पाई बाई थ्री होगा? नहीं होगा। क्यों? क्यों नहीं होगा two pi by three? Because two pi by three minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में नहीं आता। ठीक है, तो अब इस प्रकार के प्रश्नों को कैसे सॉल्व करेंगे, क्या होगा फिर इसका मान? तो इस तरीके के प्रश्नों को बेटा ऐसे सॉल्व करेंगे, हम यहां पर बीच वाले का मान ज्ञात कर लेंगे। तो देखो sine two pi by three क्या होगा, इसका मान क्या आएगा? तो इसको हम लिख सकते हैं बेटा sine of pi minus pi by three. अब sine pi minus theta sine theta होता है, तो ये साइन पाई बाई थ्री, तो ये आ जाएगा वर्गमूल तीन बटे दो। अब ये क्वेश्चन बन चुका है साइन इनवर्स ऑफ वर्गमूल तीन बटे दो, और इसका मान होता है बेटा पाई बाई थ्री के बराबर। तो इसका आंसर बेटा टू पाई बाई थ्री नहीं होगा, पाई बाई थ्री होगा। ओके, ऐसे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ठीक है बेटा, क्लियर। ये है आपका गुणधर्म नंबर दो। देखिए यदि किसी गुणधर्म में दिक्कत आए ना तो आप बेफिक्र होकर पूछ लेना, बाद में मैं ये सुनना नहीं चाहता कि सर मुझे ये वाला गुणधर्म समझ में नहीं आया। ठीक है, ओके बेटा, क्लियर क्लियर हो गया दूसरा गुणधर्म भी आपको। ये बेटा दूसरा गुणधर्म था। बताइए बच्चों, सभी को ये वाला गुणधर्म भी क्लियर हो गया ना? बताओ यार, बताओ। चलो ठीक है, हो गया। अब चलते हैं अगले गुणधर्म पर, गुणधर्म नंबर तीन पर। गुणधर्म नंबर तीन में बेटा पहला फॉर्मूला है sine inverse of minus x का, ये बराबर होता है बेटा माइनस साइन इनवर्स एक्स के, जहां पर एक्स माइनस एक से एक के बीच में रहता है। दूसरा फॉर्मूला है cosec inverse of minus x के, यही बराबर था माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स के, यहाँ पर एक्स माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। और तीसरा फॉर्मूला है Tan inverse of minus x के, ये भी बराबर होता है माइनस टेन इनवर्स एक्स के, एक्स आपका बिलोंग्स टू आर होता है। ठीक है, अब आप सोच रहे होगे कि मैंने ये तीन फॉर्मूले एक साथ क्यों लिखे, क्योंकि बेटा इनके फॉर्मूले काफ़ी हद तक सिमिलर हैं, काफ़ी हद तक क्या पूरे सिमिलर हैं। क्या किया इन लोगों ने, इन लोगों ने तो केवल माइनस को अपने बाहर पटक दिया, ये बेचारे सीधे साधे थे तो इन्होंने माइनस को बाहर ला के रख दिया। अब जो बात के तीन और फॉर्मूले ना, वो बेटा सीधे साधे नहीं है। इनमें सबसे पहले आता है इनका भगवान cos inverse of minus x, ये बराबर होता है pi minus cos inverse x. क्या pi minus cos inverse x? Cos inverse क्या है, बड़ा ही जिद्दी फलन है बेटा, ये माइनस को बाहर तो निकालता है बट पाई के साथ निकालता है। ये कहता है मैं अकेले बाहर नहीं निकलूंगा, मेरे साथ पाई अवश्य आएगा। तो pi minus cos inverse x होता है cos inverse of minus x. यहां पर बेटा एक्स आपका माइनस एक से एक के बीच में होता है। सेम ऐसे ही अब भाई sec inverse of minus x, sec inverse तो इसका जोड़ीदार है तो ये तो इसकी बात को मानेगा ही, तो ये हो गया pi minus sec inverse x. यहां पर बेटा एक्स माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। ठीक है, और छठा cot inverse of minus x, बेचारा कॉट इनवर्स भी इनकी संगत में आकर इनके जैसा हो गया, तो ये हो जाएगा pi minus cot inverse x. यहां पर बेटा एक्स बिलोंग करेगा आर में। ठीक है, ओके बेटा, तो ये हमारे गुणधर्म नंबर तीन के अंतर्गत छह फॉर्मूले हो गए। Sine inverse of minus x बराबर होता है माइनस साइन इनवर्स एक्स के, cos inverse of minus x बराबर होता है pi minus cos inverse x के, tan inverse of minus x बराबर होता है माइनस टेन इनवर्स एक्स के, cot inverse of minus x बराबर होता है pi minus cot inverse x के, sec inverse of minus x बराबर होता है pi minus sec inverse x के, and cosec inverse of minus x बराबर होता है माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स के। क्लियर बेटा, क्लियर? अच्छा, अब इस गुणधर्म की सहायता से देखो, जैसे मान लीजिए, मान लो मैंने आपसे पूछा बताओ साइन इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान क्या होगा, तो आप तुरंत लिख देना माइनस साइन इनवर्स एक बटे दो। अब साइन इनवर्स एक बटे दो का मान तो आपको मालूम ही है पाई बाई सिक्स, तो हो जाएगा माइनस पाई बाई सिक्स। ठीक है, वहीं मान लीजिए मैंने आपसे पूछा बताओ कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान कितना होगा, तो आप लिख देना पाई माइनस कॉस इनवर्स एक बटे दो। अब कॉस इनवर्स एक बटे दो का मान कितना होता है पाई बाई थ्री, तो हो जाएगा pi minus pi by three यानी कि टू पाई बाई थ्री हो जाएगा।
ठीक है, तो इस तरीके से बेटा आपको मान ज्ञात करने हैं। ओके, ये था बेटा गुणधर्म नंबर तीन। क्लियर सही बच्चों को गुणधर्म नंबर तीन? बताइए बच्चों, गुणधर्म नंबर तीन भी क्लियर हो गया सभी को? क्लियर बेटा? क्लियर गुणधर्म नंबर तीन? चलिए अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर चार पर, चौथे गुणधर्म पर चलते हैं। अब चौथे नंबर का गुणधर्म है, इसमें बेटा पहला पार्ट है sine inverse of one by x, ये बेटा बराबर होता है कॉसेक इनवर्स एक्स के। वहीं cosec inverse of one by x बराबर होता है साइन इनवर्स एक्स के। ठीक है, इसके बराबर होता है। यहां पर x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है, जबकि यहां पर x माइनस एक से एक होता है। ओके बेटा, इसमें बेटा जीरो शामिल नहीं होता। ठीक है, cosec inverse of one by x बराबर होता है साइन इनवर्स एक्स के। यहां पर बेटा x माइनस एक से एक माइनस जीरो होता है। ठीक है, ओके, अच्छा, देन इसके बाद में अगला second cos inverse of one by x, ये बराबर होता है बेटा सेक इनवर्स एक्स के। यहाँ पर भी x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। ओके, एंड इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है टेन इनवर्स वाला। तो tan inverse of one by x ये बेटा बराबर होता है, ये बराबर होता है कॉट इनवर्स एक्स के जब x ग्रेटर देन जीरो हो। ठीक है, बट यदि x लेस देन जीरो हुआ ना, यानी ऋणात्मक हुआ, तो उस केस में बेटा ये हमारा बन जाएगा पाई माइनस एक्स ऋणात्मक है तो यहां पर ऋणात्मक आना चाहिए, तो जाएगा minus pi plus cot inverse x, ये बेटा यहां पर बन जाएगा। ठीक है, ओके, ये बच्चों यहां पर बन जाएगा। क्लियर बेटा? Tan inverse of one by x बराबर होगा कॉट इनवर्स एक्स के जब x ग्रेटर देन जीरो है, और जब x लेस देन जीरो होगी तो ये बनेगा minus pi plus cot inverse x के।
सर हमें ये तो समझ में आ गए, बट ये वाला समझ में नहीं आया कि ये minus plus minus pi plus cot inverse x कैसा हुआ। तो इसको मैं आपको समझाता हूँ। देखो बेटा इधर आ जाओ जरा, जरा सारे बच्चे इधर आ जाइए। देखो टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक कितना होता है, कितना होता है बेटा टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक? ये होता है माइनस पाई बाई फोर के बराबर, ठीक है। जबकि हम बात करें कॉट इनवर्स ऑफ माइनस एक की, तो ये बेटा बराबर होता है थ्री पाई बाई फोर के बराबर। अब मान लो आपने यहाँ पर x की जगह पर माइनस एक ले लिया, तो टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक, तो आपके हिसाब से तो ये कॉट इनवर्स ऑफ माइनस एक के बराबर होना चाहिए, जबकि क्या ये दोनों बराबर हैं? नहीं है बराबर, ठीक है। तो कितने का अंतर है? पाई का। तो अभी इसको यदि आप minus pi plus three pi by four लिखोगे तो आपका answer minus pi by four आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बेटा ध्यान में रखनी है। Clear everyone? क्लियर? ये था बेटा गुणधर्म नंबर चार। क्या है? Sine inverse of one by x बराबर होता है कॉसेक इनवर्स एक्स के, cos inverse of one by x बराबर होता है सेक इनवर्स एक्स के, and tan inverse of one by x बराबर होता है कॉट इनवर्स एक्स के, जब एक्स ग्रेटर देन जीरो है। यदि एक्स लेस देन जीरो है तो ये होता है minus pi plus cot inverse x के बराबर। ये बेटा गुणधर्म नंबर चार, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर पांच पर। तो बेटा गुणधर्म नंबर पांच है आपका, गुणधर्म नंबर पांच। ये बेटा यहां पर तीन फॉर्मूले हैं और तीनों ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं। पहला है sine inverse x plus cos inverse x, ये बेटा बराबर होता है पाई बाई टू के, यहां पर x माइनस एक से एक के बीच में होता है, ठीक है। दूसरा है tan inverse x plus cot inverse x, ये भी बेटा पाई बाई टू के बराबर होता है, यहाँ पर x आपका बिलोंग्स टू आर होता है। एंड तीसरा फॉर्मूला होता है sec inverse x plus cosec inverse x, ये भी बेटा पाई बाई टू के बराबर होता है, यहाँ पर x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है, ठीक है। तो ये बेटा आपके इंपॉर्टेंट तीन फॉर्मूले और हो गए। Sine inverse x plus cos inverse x बराबर होता है पाई बाई टू के, सेम इसी तरीके से tan inverse x plus cot inverse x भी पाई बाई टू के बराबर होता है, and sec inverse x plus cosec inverse x भी बेटा पाई बाई टू के बराबर होता है। ओके बेटा, क्लियर। ये आपका गुणधर्म नंबर पांच है। अब सर इस गुणधर्म का फायदा क्या है, इसका यूज कैसे करेंगे? तो बेटा यूज इसका ऐसे करेंगे, जैसे मान लीजिए मैंने आपको बोला माना साइन इनवर्स एक्स बराबर है एक बटे पाँच, तो कॉस इनवर्स एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये मैंने बोल दिया, या फिर मैंने बोल दिया कि साइन इनवर्स एक्स बराबर है पाई बाई फाइव के, तो बताओ कॉस इनवर्स एक्स का मान क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा मान इसका, चूंकि sine inverse x plus cos inverse x बराबर होता है पाई बाई फाइव के, so cos inverse x, sorry sine inverse x plus cos inverse x बराबर होता है पाई बाई टू के। सो कॉस इनवर्स एक्स बराबर हो जाएगा pi by two minus sine inverse x के, ये हो गया pi by two minus pi by five. लघुत्तम लोगे तुरंत दस लघुत्तम आ गया, दो पाँच दस तो पाँच पाई माइनस पाँच दो दस दो पाई, तो ये हो जाएगा थ्री पाई बाई टेन। तुरंत बेटा आपका ऐसे आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने में ये फॉर्मूले अहम भूमिका निभाते हैं। ओके बेटा, क्लियर एवरीवन? क्लियर बच्चों यहां तक सभी को? बताइए बेटा, बताइए, सभी को क्लियर है यहां तक? ये बेटा गुणधर्म नंबर पांच है। ठीक है, ओके। चलिए अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर छह पर। गुणधर्म छह पर, जिसे बेटा हम रूपांतरणीय गुणधर्म भी कहते हैं। रूपांतरणीय गुणधर्म इसको बेटा इसलिए बोलते हैं क्योंकि इस गुणधर्म की सहायता से हम एक प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन को अन्य प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन में परिवर्तित कर सकते हैं। कैसे करते हैं ये मैं आपको बता रहा हूं। तो यहां पर पहला है साइन इनवर्स एक्स। बेटा साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है कॉस इनवर्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर के। अब यहां पर बच्चे सोच रहे होंगे सर ये गुणधर्म आया कहां से, तो चलिए बेटा मैं आपको इसका प्रूफ भी बता देता हूं कि ये गुणधर्म आया कहां से। ठीक है, तो जैसे साइन इनवर्स एक्स को आपको कॉस इनवर्स में कन्वर्ट करना है, कैसे करोगे? सबसे पहले आप साइन इनवर्स एक्स को थीटा के बराबर मानोगे, तो यहां से एक्स बराबर बन जाएगा साइन थीटा। अब साइन थीटा क्या होता है? ये होता है लंब बटे में कर्ण। तो लंब एक्स है, कर्ण एक है, तो तुरंत यहां पर एक समकोण त्रिभुज बना दो। ये मान लो कोण थीटा है, तो ये लंब हो गया, ये आधार हो गया, ये कर्ण। लंब है एक्स, कर्ण है एक, तो आधार हो जाएगा वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर के। अब यहां से देखिए कॉस थीटा क्या होगा? आधार बटे कर्ण, तो ये हो जाएगा वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर बटे एक कॉस थीटा। तो थीटा बराबर आ जाएगा कॉस इनवर्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो ऐसे बेटा कॉस के परिवर्त रूप में आया, ठीक है। अच्छा, अब टेन के रूप में लिखना है तो ये बराबर होता है टेन इनवर्स एक्स बटे वर्गमूल one minus x square. Sir ये कहाँ से आया? बेटा यहीं से आया, कहीं और से नहीं आया। देखो टेन थीटा क्या होता है? ये होता है लंब बटे में आधार। तो लंब कितने का है? एक्स का। आधार कितने का? वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर का। टेन थीटा, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा? टेन इनवर्स एक्स बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ऐसे आ गया बेटा, ठीक है। कॉट इनवर्स के पदों में लिखोगे तो ये बराबर हो जाएगा कॉट इनवर्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर बटे एक्स, जस्ट इसका अपोजिट कर दो, बराबर। सेक इनवर्स के पदों में हो जाएगा सेक इनवर्स एक बटे वर्गमूल one minus x square and cosec inverse x के पदों में हो जाएगा cosec inverse one by x, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा रूपांतरणीय गुणधर्म। यहां पर देखो हमने एक प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन को अन्य प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के पदों के रूप में लिख दिया। क्लियर बेटा? यह है रूपांतरणीय गुणधर्म। यदि एक पल के लिए आप इन फॉर्मूलों को भूल जाओ तो मैंने आपको तरीका बता दिया जिससे आप परिवर्तित कर सकते हो एक को दूसरे में, ठीक है। हाँ बेटा, फॉर्मूले यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हैं, आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा फॉर्मूले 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 बेटा यहाँ पर, ओके। ये फॉर्मूले बेटा ना केवल आपको बोर्ड में काम आएंगे बल्कि साथ में बेटा आपको ये प्रतियोगी परीक्षा में भी काम आएंगे। तो आप सब लिखते चल रहे हो ना फॉर्मूले? अच्छा बताइए, इन छह गुणधर्मों में कहीं पर आपको दिक्कत है क्या? छह गुणधर्म बेटा हम लोग देख चुके हैं, इन गुणधर्मों में किसी भी तरह की दिक्कत है क्या बताइए? हाँ बेटा, जेई में भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जेई में भी बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। अब भाई याद तो करने पड़ेंगे बेटा, याद तो करने बेटा से इनमें याद करने में इतनी ज़्यादा दिक्कत आएगी नहीं, याद करने बेटा इतनी ज़्यादा दिक्कत आएगी नहीं इनको, ठीक है। चलिए अब इसके बाद चलते हैं बेटा हम गुणधर्म नंबर सात पर। गुणधर्म नंबर सात। अब गुणधर्म नंबर सात के अंतर्गत बेटा पहला फॉर्मूला है tan inverse x plus tan inverse y का। देखिए बेटा ये गुणधर्म नंबर सात है ना, ये तो भाई वेरी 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 की पावर इनफाइनाइट इंपॉर्टेंट है। मतलब एक क्वेश्चन बेटा आपका इस गुणधर्म से आपके बोर्ड एग्जाम में आने ही आने वाला है किसी भी सूरत में। इस वाले गुणधर्म से बेटा हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये वाला गुणधर्म तो आपको अच्छे से आना ही आना चाहिए किसी भी कीमत पर। ओके, टेन वाला अगेन बता दो सर। बेटा टेन वाले में क्या था, टेन थीटा क्या होता है, लंब बटे आधार, तो टेन थीटा बराबर हो गया लंब एक्स है, आधार वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर है, तो थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, सिंपल, ठीक है। हाँ बेटा एनडीए के पॉइंट ऑफ व्यू से, सबके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है tan inverse x plus tan inverse y. अब tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है, इसके बेटा तीन फॉर्मूले होते हैं। पहला होता है tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई। ये तब होता है जब एक्स वाई का मान बेटा लेस देन एक हो। जब एक्स वाई का मान बेटा एक से कम हो तो उस केस में tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई के। सर ये फॉर्मूला आया कहाँ से, तो चलो मैं आपको ये भी बता देता हूँ। तो देखो बेटा tan inverse x plus tan inverse y, मुझे इसका फॉर्मूला ज्ञात करना है। तो मैंने यहां पर माना टेन इनवर्स एक्स बराबर ए है एंड टेन इनवर्स वाई बराबर बी है, तो बेसिकली मुझे ए प्लस बी निकालना है। अब यहां से x बराबर हो जाएगा टेन ए के एंड y बराबर हो जाएगा टेन बी के। देखो बेटा tan of A plus B क्या होगा, तो ये हो जाएगा tan A plus tan B, आपने ग्यारहवीं क्लास में फॉर्मूला पढ़ा है, बटे वन माइनस में टेन ए टेन बी, ये हो जाएगा। तो यहाँ से tan of A plus B बराबर होगा टेन ए की जगह एक्स, टेन बी की जगह वाई बटे वन माइनस में एक्स वाई हो जाएगा। तो यहाँ से बेटा ए प्लस बी क्या आ गया, tan inverse x plus y बटे वन माइनस में एक्स वाई, ये बेटा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ए क्या है टेन इनवर्स एक्स, बी क्या है टेन इनवर्स वाई, तो tan inverse x plus tan inverse y बराबर क्या हो गया, tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई। तो यहाँ से बेटा ये वाला फॉर्मूला है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने कंडीशन लगाई कि एक्स वाई का मान एक से कम होना चाहिए, ओके। अच्छा यदि एक्स वाई का मान एक से अधिक हो जाए तो, अब एक्स वाई का मान बेटा एक से अधिक होगा तो यहाँ पर भी दो कंडीशन बनेंगी। पहली condition x greater than zero, y greater than zero, दोनों धनात्मक हैं, ठीक है। और दूसरी कंडीशन बनेगी कि जब एक्स वाई तो ग्रेटर देन वन है बट एक्स भी ऋणात्मक है और वाई भी ऋणात्मक है, ठीक है। ये बेटा हमारे पास दो और कंडीशंस बन जाएंगी। ओके बेटा, अच्छा अब देखिए पहली कंडीशन में क्या होगा, तो इसमें बेटा tan inverse x plus tan inverse y बराबर होगा पाई प्लस टेन इनवर्स, इस केस में हो जाएगा pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस में एक्स वाई, ये हो जाएगा। जबकि इस वाली कंडीशन में होगा minus pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई, ये हो जाएगा बेटा, ठीक है। नीचे वाले कंडीशन में हो जाएगा minus pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई हो जाएगा, जब एक्स और वाई दोनों ऋणात्मक हैं और x y greater than one है। तो ये हो गया बेटा formula tan inverse x plus tan inverse y का, ठीक है। अनुभव पटेल यार आप इतने लेट क्लास को ज्वाइन किए हो, कहाँ से समझ में आएगा? टाइम पर क्लास ज्वाइन की होती तो सब कुछ समझ में आ रहा होता। क्लियर है सभी बच्चों को? बताइए बेटा मुझे, सभी को क्लियर है ये वाला गुणधर्म? बहुत इंपॉर्टेंट गुणधर्म है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट गुणधर्म है। मैंने आपको इसका प्रूफ भी बता दिया है, ठीक है। मैंने बेटा इसका प्रूफ भी आपको बता दिया है। क्लियर? हेलो तेजांकर, क्लियर है बेटा? सबको क्लियर? बताइए बच्चों। देखो बेटा tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई के, जब x y less than one हो। और ये बराबर होता है pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई के, जब x y greater than one है एंड एक्स एंड वाई दोनों पॉजिटिव हैं, and x y greater than one है जबकि एक्स और वाई दोनों नेगेटिव हैं, तो उस केस में tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है minus pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई, ठीक है। ये बेटा गुणधर्म नंबर सात का पहला फॉर्मूला है। इसके बाद दूसरा फॉर्मूला है tan inverse x minus tan inverse y का। अब इसके भी बेटा हमारे पास तीन फॉर्मूले होते हैं। पहला फॉर्मूला है tan inverse x minus y बटे one plus x y. Tan inverse x minus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के। यहां पर बेटा एक्स वाई आपका लेस देन माइनस वन होता है।
एक्स वाई बच्चों यहाँ पर आपका माइनस वन से छोटा होता है। ओके, सॉरी छोटा नहीं बड़ा होता है, बड़ा होता है बेटा। ओके, तो इसको करेक्ट कर लो, ये बड़ा होता है, एक्स वाई का मान माइनस एक से बड़ा होता है, ग्रेटर देन माइनस वन हो जाएगा। ठीक है, कब tan inverse x minus tan inverse y बराबर था tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के, जब एक्स वाई का मान माइनस एक से बड़ा हो। ये फॉर्मूला कहाँ से आया भाई, ऐसे आया, यहाँ पर माइनस करोगे तो यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा tan of A minus B. अब tan of A minus B क्या होता है, tan A minus tan B बटे one plus tan A tan B, तो हो जाएगा एक्स माइनस वाई बटे वन प्लस एक्स वाई के। सर ये कंडीशन कैसे आई, कैसे आई बेटा, इसको देखो ऐसे भी कर सकते थे, यहाँ पर हम टेन इनवर्स वाई को हम माइनस वाई से प्रतिस्थापित कर देते, वाई की जगह पर माइनस वाई ले आते तो क्या बन जाता, यहीं पर देखो tan inverse x plus tan inverse of minus y, अब tan inverse of minus x minus tan inverse x होता है तो tan inverse x minus tan inverse y बन जाता, तो एक्स माइनस वाई बटे वन प्लस एक्स वाई हो जाता। अब ये हो जाता x into minus y less than one, तो minus x y less than one, दोनों तरफ माइनस एक का गुणा करेंगे तो एक्स वाई माइनस एक ऋणात्मक राशि गुणा कर रहे हैं तो चिन्ह बदल जाएगा, ग्रेटर देन माइनस वन हो जाएगा। तो ऐसे बेटा कंडीशन आ गई है। ठीक है, ऐसे बच्चों ये वाली कंडीशन आ गई। अब यहाँ पर बनेगा x y less than minus one, क्योंकि वाई को हमने माइनस वाई से प्रतिस्थापित किया बस और कुछ नहीं किया। तो यहाँ पर बेटा x y less than minus one हो जाएगा, यहाँ पर x greater than zero y less than zero हो जाएगा। तो ये होगा pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई। ठीक है, और minus pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई होगा जब एक्स वाई का मान माइनस एक से कम होगा, बट हमारा एक्स ऋणात्मक होगा, वाई धनात्मक होगा। ठीक है, तो ये हो गए बेटा tan inverse x minus tan inverse y के फॉर्मूले। क्लियर? ये बेटा tan inverse x minus tan inverse y के फॉर्मूले हो जाएंगे। Tan inverse x minus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के जब x y greater than minus one हो। ये बराबर होगा pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के जब x y less than minus one हो and x positive y negative हो। And minus pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई होगा जब x y less than minus one हो, एक्स नेगेटिव हो, वाई पॉजिटिव हो। आपको सोच लीजिए बेटा एक्स नेगेटिव है वाई पॉजिटिव है तो इसका मान माइनस पाई बाई टू से जीरो होगा, इसका मान बेटा जीरो से पाई बाई टू के बीच होगा, तो ये ऋणात्मक ये ऋणात्मक, तो ओवरऑल ऋणात्मक हमारे पास आना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जब आप x नेगेटिव वाई पॉजिटिव लोगे, एक्स नेगेटिव वाई पॉजिटिव, तो यहाँ तो अंश में तो बन गया नेगेटिव, हर में क्या होगा माइनस एक से छोटा ले रहे तो यहाँ पर क्या बनेगा पॉजिटिव बनेगा।
यहाँ पर क्या बनेगा बेटा? सॉरी, यहाँ पर क्या एक्स वाई माइनस एक से कम ले रहे हैं, तो जीरो एक कुछ ऐसा माइनस एक से कम ले रहे हैं ना, तो माइनस दो ले रहे हैं जैसे मान लो, तो यहाँ पर ये हर भी नेगेटिव, अंश में नेगेटिव, हर भी नेगेटिव, तो ये तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो यहाँ पर तो पॉजिटिव मान आएगा, जबकि आना क्या चाहिए था नेगेटिव, तो इसलिए बेटा माइनस पाई किया है। ठीक है बेटा, तो ये था आपका गुणधर्म नंबर सात का दूसरा पार्ट। ठीक है, अब इसी में एक तीसरा पार्ट और है, वो भी लिख लेते हैं। यदि y बराबर x हो तब y बराबर x, तो ये हो जाएगा टू टेन इनवर्स x बराबर होगा बेटा, ये हो जाएगा टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर के। कब होगा? जब यहाँ पर देखो x की y की जगह भी x, तो x square less than one हो जाएगा, तो इसका मतलब x की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में हो जाएगी। जब x माइनस एक से एक के बीच हो तो टू टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर के। ठीक है, इसको बेटा आप ऐसे भी लिख सकते हो कि मापांक of x less than one. ठीक है, टू टेन इनवर्स एक्स बराबर टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। वहीं ये होगा pi plus tan inverse two x बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर के। जब बेटा यहाँ पर देखो x की जगह पर y की जगह पर x है तो x square greater than one, तो माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत हो जाएगा। x भी पॉजिटिव होना चाहिए, तो माइनस अनंत से माइनस एक तो होगा ही नहीं, एक से अनंत ही हो जाएगा। तो x बिलोंग्स टू एक से अनंत जब हो, ठीक है, और जब x बिलोंग्स टू माइनस अनंत से माइनस एक होगा तो उस केस में ये हो जाएगा minus pi plus tan inverse two x बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है बेटा, ये हमारे पास आ जाएगा टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला। क्लियर? क्लियर बच्चों? चलिए बेटा, अब आज की क्लास को तो हम यहीं पे स्टॉप करते हैं। अभी वैसे हमारे एक दो तीन गुणधर्म और बाकी हैं, तो उन गुणधर्मों को हम नेक्स्ट क्लास यानी कल की क्लास में देख लेंगे। बट हाँ, कल की क्लास में आने से पहले ये जितने भी मैंने सात गुणधर्म आपको लिखवाए ना, और इनके अंदर जितने भी फॉर्मूले हैं उन सभी फॉर्मूलों को आपको अच्छे से याद करके आना है। ओके, चलिए चलिए बच्चों, आज की क्लास को हम पे स्टॉप करते हैं। समय हो गया आपकी आज की क्विज का, तो सही बच्चे तैयार हो जाएंगे क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है आज की क्विज का पहला प्रश्न, जो कि बेटा ये है। आपको टेन इनवर्स वर्गमूल तीन प्लस कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान बताना है, क्या होगा? बताइए बच्चों, इसका मान क्या होगा?
देखो बेटा मैं आपको यहां पर जो लिखवा रहा हूं ना, शॉर्ट नोट्स ही हैं। ओके, प्रशांत ठाकुर CUET, बेटा CUET का Doubtnut पर बैच चल रहा है। प्रशांत बेटा CUET का Doubtnut पर बैच चल रहा है, आप उस बैच को ले लीजिए। मैथ वहीं पर मैं आपको पढ़ा रहा हूं। अभी तीन चैप्टर वहां पर खत्म हो चुके हैं बेटा, चौथा चैप्टर चल रहा है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लो CUET का बैच। प्रशांत Doubtnut पर चल रहा है बेटा CUET का बैच। ओके, हाँ ले लेना बेटा, आज ही लाइव है बेटा। एक चीज और बच्चों, वो CUET का बैच लाइव है, तो प्रशांत बेटा आप अपने दोस्तों को बोल देना, लाइव क्लास होती है वहां पर। ओके चलिए, तो बच्चे कुछ बी ऑप्शन बता रहे हैं, कुछ सी ऑप्शन बता रहे हैं, देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो टेन इनवर्स वर्गमूल तीन का मान होता है बेटा pi by three, cos inverse of minus एक बटे दो जाएगा, plus pi minus cos inverse एक बटे दो, कॉस इनवर्स एक बटे दो का मान होता है पाई बाई थ्री। तो पाई बाई थ्री से पाई बाई थ्री कट गया, ये क्या आ गया pi. C option right answer हो जाएगा, ऑप्शन सी बेटा राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बेटा ये है, इसका आंसर बच्चों आप लोग मुझे बताइएगा। मैं चाहता हूं आप सभी इसका आंसर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के दें। तो सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के देंगे। ठीक है, अब सब बच्चों का फोकस केवल और केवल क्लास पे होना चाहिए, कहीं और नहीं होना चाहिए। सारे बच्चे ध्यान से क्लास को देखना। देखिए बेटा, मैंने आप सभी को पिछली क्लास में सात इंपॉर्टेंट गुणधर्मों के बारे में बताया था, जिसमें सबसे पहले हमने sine of sine inverse x के गुणधर्म देखे। उसके बाद गुणधर्म नंबर दो में हमने sine inverse of sine x के गुणधर्म देखे, छः छः गुणधर्म। फिर गुणधर्म नंबर तीन में बेटा हमने sine inverse of minus x के फॉर्मूले देखे। फिर गुणधर्म नंबर चार में हमने साइन इनवर्स एक बटे एक्स के फॉर्मूले देखे। गुणधर्म नंबर पाँच में हमने sine inverse x plus cos inverse x का फॉर्मूला देखा। गुणधर्म नंबर छः में बेटा हमने रूपांतरणीय फॉर्मूले देखे। एंड then उसके बाद गुणधर्म नंबर सात में हमने tan inverse x plus tan inverse y, tan inverse x minus tan inverse y and two tan inverse x का फॉर्मूला देखा। तो पिछली क्लास तक बेटा हमने यहां तक बात कर ली थी। अब आ जाओ बेटा गुणधर्म नंबर आठ पर। गुणधर्म आठ। तो बेटा गुणधर्म सात के आखिरी में मैंने आपको टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला लिखवाया था, ठीक है। अब बात गुणधर्म नंबर सात के आखिरी में, ठीक है। अब बात करते हैं हम गुणधर्म नंबर आठ के बारे में, ठीक है। तो यहां पर बेटा पहला फॉर्मूला है टू साइन इनवर्स एक्स का। अब टू साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है साइन इनवर्स दो एक्स वर्गमूल one minus x square. Two sine inverse x बराबर होता है साइन इनवर्स टू एक्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद second formula two cos inverse x, ये बेटा बराबर होता है cos inverse of two x square minus one के, ठीक है। टू कॉस इनवर्स एक्स बराबर होता है cos inverse of two x square minus one के। ओके बेटा, इसके बाद तीसरा फॉर्मूला, तीसरा फॉर्मूला बेटा टू टेन इनवर्स एक्स का, ये बराबर होता है साइन इनवर्स दो एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर के, और बेटा ये बराबर होता है cos inverse one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर के, ठीक है। तो ये बेटा two sine inverse x, two cos inverse x and two tan inverse x के और फॉर्मूले हैं। क्लियर? ये बेटा गुणधर्म नंबर आठ, टू साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है साइन इनवर्स टू एक्स वर्गमूल one minus x square, two cos inverse x बराबर होता है cos inverse two x square minus one, two tan inverse x बराबर होता है साइन इनवर्स टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर cos inverse one minus x square बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब यहां पर बच्चे सोच रहे होंगे सर ये फॉर्मूले आए कहां से, तो देखिए बेटा ये फॉर्मूले कहां से आए, मैं आपको बताता हूं। तो बच्चों आप सबने साइन टू थीटा का फॉर्मूला पढ़ा था ग्यारहवीं क्लास में, क्या होता है ये? Two sine theta cos theta. क्या होता है बेटा साइन टू थीटा का formula? Two sine theta cos theta, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। अब बेटा यहां पर हम साइन थीटा को एक्स मान लेते हैं, तो थीटा बराबर हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स के। ओके, अब यहां पर देखिए साइन टू थीटा बराबर हो गया टू एक्स कॉस थीटा होता है वर्गमूल one minus sine square theta, तो क्या वर्गमूल वन माइनस में एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से टू थीटा बराबर होगा साइन इनवर्स टू एक्स वर्गमूल one minus x square and theta क्या है साइन इनवर्स एक्स, तो ये आ गया टू साइन इनवर्स एक्स बराबर साइन इनवर्स दो एक्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, आ गया बेटा फॉर्मूला देख लो। ओके, सेम ऐसे ये कैसे आया, यहां पर बेटा हमने फॉर्मूला लगाया कॉस टू थीटा का, कॉस टू थीटा बराबर two cos square theta minus एक। ठीक है, यहां पर अब हमने कॉस थीटा को एक्स मान लिया तो two x square minus one बन गया कॉस टू थीटा बराबर, तो टू थीटा बराबर cos inverse of two x square minus one बन जाएगा, मतलब two cos inverse x, two cos inverse x बराबर cos inverse two x square minus one. वहीं टू टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है साइन इनवर्स टू एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर के, बिकॉज हम जानते हैं कि टेन टू थीटा बराबर साइन टू थीटा बराबर होता है टू टेन थीटा बटे one plus tan square theta, जबकि कॉस टू थीटा बराबर होता है one minus tan square theta बटे one plus tan square theta. तो वहीं से बेटा ये वाले फॉर्मूले भी आए हैं। क्लियर। ये था गुणधर्म नंबर आठ। अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर नौ पर। अब गुणधर्म नंबर नौ में है बेटा पहला फॉर्मूला थ्री साइन इनवर्स एक्स। तो थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है sine inverse three x minus four x cube के। थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है sine inverse three x minus four x cube के। हाँ बेटा ये सब आपको याद करने हैं, जैसे मुझे याद है ऐसे ही आप लोगों को भी बेटा ये याद करने हैं। अब याद करने का तरीका क्या होगा ये बच्चों मैं आपको बता देता हूं। देखिए काफ़ी बच्चों की प्रॉब्लम्स होती हैं कि सर आपने इतने सारे फॉर्मूले लिखा दिए, हमें ये याद नहीं हो रहे। जाहिर सी बात है भाई, मनुष्य बुद्धि है, याद नहीं रहती इतनी चीज़ें, ठीक है। तो कैसे याद किया जाए? तो बेटा इसका सबसे आसान तरीका ये है कि आप एक काम करिए, आप बेटा एक पन्ने के ऊपर इन सभी फॉर्मूलों को लिख लीजिए। क्या करिए, सबसे पहले एक पन्ने के ऊपर इन सभी फॉर्मूलों को लिख लीजिए। देन उसके बाद आप घर में जब भी, भी चक्कर लगा रहे हो, चाहे मार्केट में जा रहे हो या कहीं भी एक्स वाई जेड कहीं पर भी फ्री हो, मान लो मूवी देख रहे हो टीवी में या कोई सीरियल देख रहे हो टीवी में, या जैसे कि अभी आईपीएल मैच स्टार्ट हुए हैं, आईपीएल का कोई मैच देख रहे हो, भाई मैंने मना किया है बट बच्चे तो मानते नहीं है, मैच देखने में लगे रहते हैं, ठीक है। तो मैच भी देख रहे हो तो आप उस समय को भी यूटिलाइज करो। क्या करो, मैच देखते देखते उस पन्ने को निकालो और फॉर्मूले याद करते रहो, मैच भी देखते रहो, फॉर्मूले भी याद करते रहो। तो ऐसे ही बेटा फॉर्मूले आपको याद हो जाएंगे। ओके बेटा, क्लियर।
ठीक है, चलिए तो यहाँ पर गुणधर्म नंबर नौ के अंतर्गत पहला फॉर्मूला है थ्री साइन इनवर्स एक्स बराबर sine inverse of three x minus four x cube. इसके बाद दूसरा फॉर्मूला है थ्री कॉस इनवर्स एक्स, तो ये बराबर होता है cos inverse four x cube minus three x. ठीक है, एंड तीसरा फॉर्मूला है थ्री टेन इनवर्स एक्स का, ये बराबर होता है tan inverse three x minus x cube बटे one minus three x square. ठीक है, कहां से आए ये फॉर्मूले बेटा? ये वाला फॉर्मूला आया साइन थ्री थीटा से। देखिए साइन थ्री थीटा बराबर होता है three sine theta minus four sine cube theta. अब यहां पर साइन थीटा को एक्स मान लिया तो थीटा बराबर हो गया साइन इनवर्स एक्स। तो यहां पर साइन थ्री थीटा बराबर हो गया three x minus four x cube, तो थ्री थीटा बराबर sine inverse of three x minus four x cube होगा, तो थ्री थीटा की जगह पर साइन इनवर्स एक्स बराबर sine inverse of three x minus four x cube हो जाएगा। वही फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, ऐसे ही थ्री कॉस इनवर्स एक्स बराबर होगा cos inverse of four x cube minus three x. Three tan inverse x बराबर होगा tan inverse of three x minus x cube बटे one minus three x square. ठीक है, ये बेटा बन जाएगा। क्लियर बेटा, ये हमारा हो जाएगा। ठीक है, ये है बेटा गुणधर्म नंबर नौ। अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर दस पर। तो गुणधर्म नंबर दस है बेटा, यहां पर बेटा पहला फॉर्मूला है sine inverse x plus sine inverse y का, ये बराबर होता है साइन इनवर्स ब्रैकेट एक्स वर्गमूल one minus y square plus y वर्गमूल वन माइनस में एक्स स्क्वायर के। ये होता है बेटा sine inverse x plus sine inverse y का फॉर्मूला। ठीक है, दूसरा sine inverse x minus sine inverse y, ये बेटा बराबर होता है साइन इनवर्स एक्स वर्गमूल one minus y square minus y वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये होता है बेटा sine inverse x minus sine inverse y का फॉर्मूला। अब आप सोच रहे होगे कि सर ये फॉर्मूले कहां से आए, तो बेटा ये फॉर्मूले आए हैं sine of A plus B वाले सूत्र से। क्या होता है ये? Sine A cos B plus cos A sine B. अब यहाँ पर बेटा हम ए को मान लेते हैं साइन ए, साइन ए को बेटा मान लेते हैं एक्स एंड कॉस बी को हम मान लेते हैं, या फिर साइन बी को हम मान लेते हैं, साइन बी को हम मान लेते हैं बेटा वाई। सो कॉस ए क्या हो जाएगा, वर्गमूल one minus x square and cos B बराबर हो जाएगा वर्गमूल वन माइनस में वाई स्क्वायर। यहां पर मान रखोगे तो ये बनेगा sine of A plus B बराबर साइन ए की जगह एक्स, कॉस बी की जगह वर्गमूल one minus y square plus cos A की जगह वर्गमूल one minus x square, sine B की जगह पर वाई, तो वाई वर्गमूल वन माइनस में एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से बेटा ए प्लस बी बराबर हो जाएगा साइन इनवर्स ब्रैकेट एक्स वर्गमूल one minus y square plus y वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये बन जाएगा। अब ए और बी के मान रख दो तो ए बराबर हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स, बी बराबर हो जाएगा साइन इनवर्स वाई। तो हो गया sine inverse x plus sine inverse y, ये बेटा हमारे पास इसके बराबर आ गया। ठीक है, देख लो यही फॉर्मूला था। तो ये फॉर्मूला बेटा ऐसे आया, ये वाला फॉर्मूला कैसे आया, sine of A minus B के फॉर्मूले से। ठीक है बच्चों, अच्छा अब आ जाते हैं इसी में तीसरे फॉर्मूले पर। तीसरा है बेटा cos inverse x plus cos inverse y, ये बेटा बराबर होता है cos inverse bracket x y minus वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर वर्गमूल वन माइनस वाई स्क्वायर। ये होता है cos inverse x plus cos inverse y. ठीक है, इसके बाद चौथे नंबर का cos inverse x minus cos inverse y, ये बेटा बराबर होता है cos inverse bracket x y plus वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर वर्गमूल वन माइनस वाई स्क्वायर। ठीक है, तो ये बेटा आपके प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के गुणधर्म होते हैं। ठीक है, ये बेटा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के गुणधर्म होते हैं। शिवम शर्मा बेटा आपकी फिजिक्स की ऑफलाइन क्लास कितने बजे से होती है बेटा? सात बजे से होती है ना, तो अभी तो देख के जाइए यार।
हाँ बेटा ये वीडियो मिल जाएगा, आप यूट्यूब पर इस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है, ओके। शिवम शर्मा, आप अभी फिजिक्स के ट्यूशन के लिए जा रहे हो ना बेटा, तो वहां पर आपके दोस्त आएंगे ही, उनको भी बताइएगा इस क्लास के बारे में, ठीक है। चलिए क्लियर बेटा, ये थे आपके प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के गुणधर्म। चलिए अब हम इन गुणधर्मों पर आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है। हमें बेटा यहाँ पर टेन इनवर्स ऑफ टेन नौ पाई बटे आठ का मान ज्ञात करना है। क्या करना है हमें? टेन इनवर्स ऑफ टेन नौ पाई बटे आठ का मान बेटा ज्ञात करना है, ठीक है। अब देखिए बच्चों इसका मान हम कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो मैंने आप सबको बताया है टेन इनवर्स ऑफ, ध्यान से समझना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो tan inverse of tan x बराबर होता है एक्स के, परंतु कब? जब एक्स आपका माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में हो। जब बच्चों x minus pi by two से पाई बाई टू में होगा ना, तब tan inverse of tan x बराबर होगा एक्स के, ठीक है। परंतु नौ पाई बटे आठ वो बेटा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में क्या होता है, बताइए आप मुझे। क्या नौ पाई बटे आठ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में होता है? यस और नो बताइए। यहां पर इंप्लाइज आएगा, सॉरी बिलोंग्स टू आएगा या फिर नॉट बिलोंग्स टू आएगा, बताइए बेटा क्या आएगा यहां पर? ऊपर वाला चिन्ह आएगा नीचे वाला चिन्ह आएगा, बता बेटा। सारे बच्चे बताइए, विवेक, शिवम, अक्षय, रूबी, आयुष, अर्जुन, सारे बच्चे बताइए। अब है नॉट बिलोंग्स वाला आएगा। और बच्चे भी बताइए, सारे बच्चे बताइए, सारे बच्चे बताइए बेटा कौन सा चिन्ह आएगा, ऊपर वाला नीचे वाला? सारे बच्चे बताओ यार। नौ पाई बटे आठ क्या ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में है या नहीं? जब यार यही चीज नहीं आती तो आगे कैसे आएगी भाई कोई चीज? नॉट बिलोंग, विनीत ने भी नॉट बिलोंग बोला, सुमित ने भी नॉट बिलोंग्स बोला, शिव प्रताप ने बोला नीचे वाला। अच्छा, और बच्चे बताइए, सारे बच्चे बताइए। तो बेटा यहां पर चिन्ह आएगा आपका नॉट बिलोंग्स वाला, बिल्कुल सही बताया सही बच्चों ने, क्योंकि नौ पाई बटे आठ बेटा माइनस पाई बटे टू से पाई बटे टू के बीच में नहीं होता है। ठीक है, तो फिर क्या करें भाई, कैसे इसका मान ज्ञात करें? तो इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने का जो बेटा सबसे आसान तरीका है ना, वो ये कि आप टेन नौ पाई बटे आठ का मान ज्ञात कर लो। देखो टेन नौ पाई बटे आठ क्या होगा, इसको बेटा हम लिख सकते हैं tan of pi plus pi by eight. और टेन पाई प्लस थीटा क्या होता है, क्या होता है बेटा tan of pi plus theta. देखिए ग्यारहवीं क्लास के फॉर्मूले यहां पर काम आ रहे हैं और ये फॉर्मूले बेटा आपको आगे काम आएंगे। यही तो खेल है त्रिकोणमिति का कि आगे फॉर्मूले काम आते रहते हैं। ठीक है, अब भाई इसमें ऐसी क्या चीज थी बेटा जो समझ में नहीं आई? भाई tan inverse of tan x बराबर एक्स होता है कब, जब x belongs to minus pi by two से पाई बाई टू में। अब क्या नौ पाई बटे आठ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच है क्या? सोच लो आप, नहीं है भाई, पाई बाई पाई से बेटा बड़ा है तो ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में नहीं है। अब नहीं है तो लेकर आना पड़ेगा, तो टेन नौ पाई बटे आठ को हम लिखेंगे tan of pi plus pi by eight. तो tan of pi plus theta क्या होता है, टेन थीटा, तो ये हो जाएगा टेन पाई बाई एट, ये बेटा बन जाएगा। ठीक है, टेन पाई बाई एट बेटा बन जाएगा। अब इसका मतलब इसकी जगह टेन पाई बाई एट लिखेंगे तो ये क्वेश्चन अब बनेगा tan inverse of tan pi by eight. अब देख लो पाई बाई एट क्या माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में है? बिल्कुल है, तुम्हारा आंसर आ जाएगा पाई बाई एट, ये बेटा आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से बच्चों आपको इस प्रश्न को हल करना था। समझ में आ गया हो तो प्लीज यार इस सेशन को लाइक जरूर कर दें और शेयर करें अपने सभी क्लास दोस्तों के साथ। आपकी क्लास में जितने भी बच्चे पढ़ते हैं बेटा मैथ्स के, उन सब के साथ आप ये वाली क्लास शेयर करिए ताकि सभी को पता लग सके। ओके, मैं चाहता हूं बेटा कि मैं इतनी जो मेहनत कर रहा हूं आप सबके लिए, वो सबको फायदा दे, तो वो आप लोगों के सहयोग के बिना बेटा असंभव है। आप ही लोग मेरी आर्मी हो, आपको बेटा इस आर्मी को, इस सेना को पूरे भारतवर्ष में फैलाना है, पूरे भारत को बेटा हमें एक करना है। ओके, तो इसकी जिम्मेदारी आप लोगों के ऊपर है। आप लोग बेटा युवा पीढ़ी हो, आने वाला फ्यूचर हो आप हमारा, भारत का भविष्य हो बच्चों आप।
ओके, चलिए क्लियर एवरीवन, सबको समझ में आ गया? चलिए बेटा अब चलते बेटा हम अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है यहां पर बेटा हमें tan inverse of cos x बटे वन माइनस साइन एक्स, जहां पर x minus three pi by two से पाई बाई टू के बीच है, इसको हमें सरलतम रूप में व्यक्त करना है। ठीक है सर, कल मेरी तरफ से पचास बच्चे बढ़ जाएंगे। हाँ, यही कॉन्फिडेंस चाहिए बेटा मुझे, हर एक बच्चे से मुझे यही कॉन्फिडेंस चाहिए, यही कॉन्फिडेंस चाहिए बेटा मुझे हर एक बच्चे से कि वो अपनी क्लास के हर एक बच्चे को यहां पर लेकर के आएगा। बिल्कुल सर, मेरे क्लास में मैथ में तगाने हैं, समझा नहीं अभय यादव, क्या कहना चाहते हो आप? चलिए इस क्वेश्चन को समझिए अच्छे से, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर बेटा हमें इसे सरलतम रूप में व्यक्त करना है। ठीक है, तो देखो कैसे हम इस प्रश्न को हल करेंगे, ध्यान से समझ लेना बेटा। तो हमारे पास है टेन इनवर्स ऑफ, बेटा हम सब जानते हैं कि कॉस टू थीटा बराबर होता है cos square theta minus sine square theta के, है ना। अच्छा, यहां पर मैं यदि टू थीटा की जगह पर एक्स रख दूं तो कॉस एक्स बराबर, बेटा मैंने टू थीटा बराबर एक्स रखा है तो थीटा बराबर हो जाएगा एक्स बाई टू, तो हो जाएगा cos square x by two minus sine square x by two. तो यहां पर हम लिखेंगे cos square x by two minus sine square x by two बटे, अब यहां पर बेटा एक है, इस एक का क्या करें, इस एक का क्या करें, तगाने नहीं तगड़े, अच्छा तगड़े हैं, अच्छा अच्छा अच्छा, तो उन सबको लेके आइए, मैं भी तो देखना चाहता हूं कि कितने तगड़े हैं आपकी क्लास में मैथ के बच्चे, मैं भी तो देखूं बेटा। अभय यादव लेकर तो आइए, मैथ में तेज है तो लेकर क्या तो आइए आप एक बार उन्हें यहां पर, पता लगेगा फिर कितने तेज हैं। ठीक है, आप एक बार लेकर के तो आइए बेटा उन्हें यहां पर। हाँ आयुष बता देना, कल ऑफलाइन कोचिंग में सबको बता देना है बेटा, सभी को बता देना है बच्चों।
हाँ शिव प्रताप, बिल्कुल। ओके अभय यादव, चलिए। अब देखो बेटा, यहाँ एक की जगह क्या करेंगे? इस एक की जगह आप लिख दो cos square x by two plus sine square x by two minus. इस साइन एक्स की जगह क्या करेंगे? तो बेटा आप सबने फॉर्मूला पढ़ा है, साइन टू थीटा बराबर होता है two sine theta cos theta के। सो यहाँ पर टू थीटा की जगह पर एक्स रख रहे हैं तो साइन एक्स बराबर होगा टू साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो। यहाँ पे रख दो टू साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो, ये बेटा यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है बेटा। अच्छा, उन्हें यहाँ लेकर आओ यार, उस प्लेटफॉर्म पर क्या करेंगे बच्चों? अभय यादव उनको बोलिए कि वहां पर उनका कोई फ्यूचर नहीं बनने वाला। क्या मिलेगा उनको वहां पर ऐसा कोई टीचर जो खुद एनआईटी इलाहाबाद से पास आउट हो और आप लोगों को बारहवीं के बोर्ड एग्जाम की मैथ की तैयारी करा रहा हो, जिसके खुद के सभी बोर्ड्स में हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स हो? है क्या कोई टीचर वहां पर? बताओ मुझे। यहां पर है देखो आपके सामने, मेरे बेटा राजस्थान बोर्ड से क्लास एट्थ में, टेंथ में, ट्वेल्थ में, सभी बोर्ड्स में हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स है मैथ्स में। तो मुझे मालूम है कि कैसे मैथ्स में सौ में से सौ नंबर लाए जाते हैं, और वही बच्चों मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, नीचे समझ नहीं आया, क्या समझ नहीं आया भाई? देखो बेटा साइन टू थीटा का फॉर्मूला आप सबने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा है अच्छे से, ये होता है two sine theta cos theta. अब मैंने टू थीटा की जगह एक्स कर दिया, मतलब थीटा की जगह एक्स बाई टू, तो साइन एक्स बराबर टू साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो हो जाएगा। यहाँ पर मैंने रख दिया। अच्छा, यहाँ पर बच्चे सोच रहे होंगे सर आपने साइन स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस कॉस स्क्वायर एक्स बटे दो की जगह पर कॉस स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस साइन स्क्वायर एक्स बटे दो क्यों लिखा? लॉजिक है बेटा इसके पीछे भी, इसके पीछे भी लॉजिक है। ठीक है, अब देख लो अभय यादव क्या लॉजिक है वो मैं आपको समझा रहा हूं। आप अपनी क्लास के बच्चों से पूछ के देखना क्या लॉजिक था ऐसा लिखने का, उनको नहीं मालूम होगा। ठीक है, ऐसा मैं क्यों लिख रहा हूं? ओके, देखिए बेटा A square plus B square minus two A B, आप सब लोग पढ़ते हो कि A square plus B square minus two A B बराबर होता है ए माइनस बी के होल स्क्वायर के।
सारे बच्चे फॉर्मूला पढ़ते हैं, ठीक है, आपके स्कूल टीचर ने भी ऐसे ही पढ़ाया होगा बेटा, बट उस टीचर ने ना एक छोटी सी भूल कर दी, उसने आपको यहां पर एक कंडीशन नहीं बताई, और वो कंडीशन बेटा सिंपल सी ये है कि यहां पर ए बी से बड़ा होना चाहिए। क्या ए बी से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैंने लिख रखा है कि चार का वर्ग प्लस पाँच का वर्ग माइनस दो गुणा चार गुणा पाँच, तो कुछ बच्चे यहां पर इसको चार माइनस पाँच का वर्ग लिखेंगे। मैं बोल दूं बेटा ये गलत है, इसको आप लिखिए पाँच माइनस चार का वर्ग, because A square plus B square minus two A B बराबर होता है ए माइनस बी के होल स्क्वायर के, जब ए बी से बड़ा हो। यदि बेटा बी ए से बड़ा है तो ये बी माइनस ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कोई टीचर नहीं बताता, मैंने आपको बताई है। आप अपनी क्लास के अपने दोस्तों से पूछ कर देख लेना, उनको मालूम नहीं होगी ये चीज़, उनको बेटा ये चीज़ मालूम नहीं होगी, ठीक है। चलिए अब आ जाओ यहीं पर। सर आपने कैसे पता लगाया कि कॉस एक्स बटे दो साइन एक्स बटे दो से बड़ा है? तो बेटा यहां पर देखो एक्स क्या दे रखा है, एक्स बेटा दे रखा है minus three pi by two से पाई बाई टू के बीच में, तो एक्स बटे दो क्या हो जाएगा minus three pi by four से पाई बाई फोर के बीच में, और इस बीच में बेटा कॉस एक्स बटे दो साइन एक्स बटे दो से बड़ा होता है। ओके, इस अंतराल में कॉस एक्स बटे दो साइन एक्स बटे दो से बड़ा होता है, तो इस वजह से अब ये बनेगा हमारा क्वेश्चन टेन इनवर्स ऑफ, अंश में होगा A square minus B square, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी, ये बन जाएगा बटे में। हर में क्या बनेगा A square plus B square minus two A B, तो ये बेटा ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये बेटा यहां पर बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए बेटा एक कॉस एक्स बटे दो माइनस साइन एक्स बटे दो से एक कट जाएगा, तो ये मेरे पास बन गया अब सिंपल सा tan inverse of cos x बटे दो प्लस साइन एक्स बटे दो बटे कॉस एक्स बटे दो माइनस साइन एक्स बटे दो। अब क्या करो, यहाँ पर अंश व हर में कॉस एक्स बटे दो का भाग लगा दो, तो ये बन जाएगा tan inverse of cos x बटे दो का भाग लगाया तो वन प्लस साइन बटे कॉस टेन, तो वन प्लस टेन एक्स बटे दो बटे वन माइनस टेन एक्स बटे दो हो जाएगा। ठीक है, अब बेटा आप सबने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा कि वन प्लस टेन थीटा बटे वन माइनस टेन थीटा, ये बराबर होता है tan of pi by four plus theta के। Tan of pi by four plus theta का फॉर्मूला होता है वन प्लस टेन थीटा बटे वन माइनस में टेन थीटा। ठीक है, तो इस फॉर्मूले का हम यहाँ पर प्रयोग करेंगे, ये मेरे पास बन जाएगा यहाँ से बराबर में tan inverse bracket one plus tan x बटे दो बटे वन माइनस टेन एक्स बटे दो, थीटा की जगह एक्स बटे दो है तो ये हो जाएगा tan of pi by four plus x बटे दो, ये बेटा बन जाएगा। ठीक है, अब देखिए एक्स बटे दो कहां से कहां तक है बेटा, एक्स बटे दो देखिए कहां से कहां तक है, एक्स बटे दो है आपका minus three pi by four से minus three pi by four से पाई बाई फोर के बीच में। बच्चे यहाँ पर भी गलती करते हैं, डायरेक्ट लिखे आते हैं। भाई पहले सेटिस्फाई तो करो कि tan inverse of tan x बराबर एक्स तभी होता है जब माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच हो एक्स, पहले वो तो लेकर आओ। अब यहाँ पर देखो प्रत्येक साइड पाई बाई फोर जोड़ोगे आप तो यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर बेटा बन जाएगा पाई बाई फोर में पाई बाई फोर जोड़ा था pi by two, pi by two, ठीक है, एंड यहाँ पर जोड़ोगे तो माइनस का पाई बाई टू हो जाएगा। तो अब बेटा इसका मान x के बराबर होगा तो ये बन गया pi by four plus x by two. ठीक है, तो देखो जो इतनी भयानक चीज आपको लग रही थी ना, दिख रही थी, वो कितनी आसान बन गई। ठीक है, इस तरह की प्रॉब्लम्स बेटा आपके सामने आगे भी आएंगी जब आप अवकलन और समाकलन करना सीखोगे, तभी भी इस तरह की प्रॉब्लम्स आएंगी और आपको ऐसे ही उन्हें सॉल्व करना है। ठीक है, क्लियर बेटा, क्लियर। क्या किया, सबसे पहले हमने यहाँ पर कॉस टू थीटा का फॉर्मूला लगाया, ये वाला। नीचे हर में हमने वन की जगह लिखा कॉस स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस साइन स्क्वायर एक्स बटे दो, साइन एक्स का फॉर्मूला लगाया ये वाला। देन इसके बाद हमने a square minus b square का and a square plus b square minus two a b का फॉर्मूला लगाया, ये बन गया। ये हो गया कॉस एक्स बटे दो का भाग लगाया, ये बन गया। फिर हमने ये वाला फॉर्मूला लगाया तो ये आ गया, तो यहाँ से आंसर आ गया ये। ठीक है, समझ में आ गया सभी को। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है बेटा, यहाँ पर बच्चों मुझे इसे सरलतम रूप में व्यक्त करना है। ठीक है, देखिए कैसे करेंगे। तो यहाँ पर बेटा पहले मैं मानूंगा, माना X बराबर है, माना x बराबर है tan थीटा के, ठीक है बेटा, मैंने x बराबर tan थीटा मान लिया, ओके। तो यहां से देखो वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या होगा, one plus tan square theta, तो ये बराबर हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा के, एंड वर्गमूल वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा सेक थीटा के बराबर, ठीक है, ये हमारे पास हो जाएगा। यहां पर मान रखेंगे तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ वर्गमूल वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या हो गया, सेक थीटा माइनस वन बटे एक्स हो जाएगा बेटा टेन थीटा, ये हमारे पास बन जाएगा, ठीक है। अब यहां से बेटा ये हो जाएगा tan inverse of sec theta की जगह one upon cos theta minus one upon ये हो गया साइन थीटा बटे कॉस थीटा, ठीक है। यहाँ पर लघुत्तम आएगा बेटा अंश में कॉस थीटा, तो हो गया टेन इनवर्स ऑफ ये हो गया वन माइनस कॉस थीटा बटे कॉस थीटा बटे में ये हो जाएगा साइन थीटा बटे में कॉस थीटा, ये बेटा कट गया तो हो गया tan inverse of one minus cos theta बटे साइन थीटा, ये बेटा हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए बेटा यहां से ये हो गया tan inverse of one minus cos theta क्या होगा, सो कॉस टू थीटा बराबर होता है one minus two sine square theta के, ठीक है। देन यहां से टू साइन स्क्वायर थीटा बराबर होगा one minus cos two theta के। अब टू थीटा की जगह पर बेटा <coughs> थीटा रख दो तो ये हो जाएगा two sine square theta by two बराबर one minus cos theta. So ये हो गया two sine square theta by two, वहीं साइन थीटा की जगह पर हो जाएगा two sine theta by two cos theta by two. दो से दो गया, एक साइन से एक साइन गया तो साइन बटे कॉस क्या बच गया टेन, तो ये हो गया tan inverse of tan theta by two. तो यहां से क्या आ जाएगा आंसर, थीटा बाई टू आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा। अब थीटा क्या है, थीटा बेटा यहां से हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स के बराबर, तो ये हमारे पास सिंपल होके आ गया one by two tan inverse x. बस इस तरीके से आपको ये प्रश्न हल करना था, दैट्स इट। क्लियर एवरीवन, समझ में आ गया बेटा सभी को? ये आ जाएगा one by two tan inverse x. Clear है सभी बच्चों को? बताइए बेटा ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया?
समझ में आ गया बेटा सभी को? कामेश सर की Chemistry बेटा जल्दी स्टार्ट होगी, विक्रम सर अभी आपको Chemistry पढ़ा रहे हैं। क्लियर है? चलिए अब बेटा आगे कुछ क्वेश्चन और हैं, इनको और कर लेते हैं ना। यहां पर देखो क्वेश्चन है, हमें इसका मान ज्ञात करना है। तो देखो कैसे ज्ञात करेंगे, एक एक करके बेटा एक स्टेप आपको आगे चलना है। तो tan inverse of two cos, अब यहाँ हो गया टू, साइन इनवर्स एक बटे दो का मान कितना होता है बेटा, साइन इनवर्स एक बटे दो का मान होता है पाई बाई सिक्स के बराबर। तो दो एक कम दो, दो तीन छः, कॉस पाई बाई थ्री हो गया, ये हो गया दो cos pi by three. Cos pi by three का मान बेटा वन बाई टू होता है, दो गुणा वन बाई टू हो गया, तो ये बन गया टेन इनवर्स एक, एंड टेन इनवर्स एक का मान होता है पाई बाई फोर के बराबर। बस इस तरीके से आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना था, ठीक है। क्लियर एवरीवन, ऐसे आपको सॉल्व करना था, ठीक है बेटा। इसके लिए आपको भूमिका मैम के यूट्यूब चैनल पर जाना होगा, वहीं पर आपको पता लग जाएगा, ठीक है। चलिए चलिए बच्चों, आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं। ये क्वेश्चन है बेटा जो कि मैं आपको होमवर्क के तौर पर दे रहा हूं, इस प्रश्न को आप खुद से करिएगा। यहाँ पर tan inverse x minus one बटे x minus two plus tan inverse x plus one बटे एक्स प्लस टू बराबर पाई बाई फोर दे रखा है, आपको एक्स का मान ज्ञात करना है। तो tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगाइएगा, अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में तो मैं आपको करवाऊंगा ही करवाऊंगा, ठीक है। चलिए चलिए बच्चों, आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं। तो इस तरीके से बेटा आज की क्लास में मैंने आपको प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए, ठीक है। अब एक क्वेश्चन क्विज के फॉर्म में आपसे पूछ रहा हूं मैं, उसका आप मुझे आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए बेटा क्या होगा, जल्दी से बच्चों इसका आंसर बताइए। Sine of cot inverse of cos of tan inverse zero का मान है। पहला ऑप्शन जीरो, दूसरा ऑप्शन एक, तीसरा ऑप्शन वन बाई रूट टू, चौथा ऑप्शन है रूट टू। बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, बताइए बेटा जल्दी से बेटा इसका आंसर बताइए, बहुत आसान प्रश्न है, आंसर बताइए बच्चों जल्दी से इसका, बहुत आसान है यार, कुछ नहीं है बेटा इस क्वेश्चन में।
देखिए बच्चों इसका आंसर क्या होगा, टेन इनवर्स जीरो का मान कितना होता है बेटा, जीरो, कॉस जीरो का मान एक, कॉट इनवर्स एक का मान पाई बाई फोर, तो ये बन गया साइन पाई बाई फोर, और साइन पाई बाई फोर का मान होता है एक बटे वर्गमूल दो। देखो कितना आसान क्वेश्चन था, सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही बेटा। चलिए अब एक क्वेश्चन आप लोग लिखिए होमवर्क के तौर पर करने के लिए। इस क्वेश्चन को बेटा आप खुद से करिएगा और इसका जो भी आंसर आए आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है साइन इनवर्स ऑफ साइन तीन पाई बटे पांच का बेटा में मान ज्ञात करना है। क्या करना है बच्चों में, हमें sine inverse of sine three pi by five का मान ज्ञात करना है। ओके, अब बच्चों मैंने आपको बताया कि sine inverse of sine x बराबर होता है एक्स के, परंतु कब कब होता है बेटा sine inverse of sine x x के बराबर, जब एक्स हमारा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में हो। यहां पर माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू शामिल होते हैं। जब x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में हो तब sine inverse of sine x का मान x के बराबर होता है। हाँ बेटा आज ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, कल मैं आपको जेई और एनडीए के क्वेश्चन करवाऊंगा इस चैप्टर के, ठीक है। चलिए अब मैं यहां पर आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछना चाहता हूं कि क्या three pi by five minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में आता है क्या? सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहता हूं बेटा कि क्या three pi by five minus pi by two के बीच में आता है या नहीं आता? कौन सा चिन्ह यहां पर लगेगा बताइए, बताइए बेटा कौन सा चिन्ह यहां पर लगेगा, बिलोंग्स टू का या नॉट बिलोंग्स टू का? शिवम बेटा देखो मैंने आपसे डेली बोला यार कि फिक्स छह बजे क्लास को अटेंड करने आ जाया करो। चलिए जल्दी आ जाइए, वैसे अभी पहला क्वेश्चन ही चल रहा है, ठीक है, ज्यादा कुछ मैंने नहीं बताया। आता है three pi by five minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में आता है। कितने बच्चे कहते हैं कि आता है, बताइए कितने बच्चे कह रहे हैं कि three pi by five minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में आता है। चलिए बेटा आपकी स्क्रीन पर पोल आ रही है, पोल के द्वारा मुझे बताइए कि आता है या नहीं आता, यस और नो में बताइए।
यस और नो में बताइए, ठीक है, यस और नो में बताइए बेटा कि आता है या नहीं आता है। बताओ बच्चों, बताओ मुझे, सारे बच्चे बताइए, आता है या नहीं आता है? बताइए बेटा, नहीं आता है। अच्छा, फील्ड में घर का काम था। कुछ बच्चे कह रहे हैं आता है, कुछ कह रहे नहीं आता। अरे भाई इसमें इतना क्या सोचना बेटा, इसमें इतना क्या सोचना। थ्री पाई बाई फाइव देखो कितना हो जाएगा। इन नालायकों को अभी यही नहीं पता कि थ्री पाई बाई फाइव कितना होगा। तो क्या तीन गुणा पाई को लिख दो एक सौ अस्सी डिग्री बटे में पाँच, पाँच से भाग लगाओगे होगा छत्तीस डिग्री, छत्तीस तिया कितना होता है एक सौ आठ। अब क्या ये माइनस नब्बे से नब्बे के बीच में आता है? बताओ नालायको, क्या ये माइनस नब्बे से नब्बे के बीच में आता है क्या? नहीं आता, नहीं आता सर, ये माइनस नब्बे से नब्बे के बीच में नहीं आता। तो यहां पर चिन्ह लगेगा not belongs to. Three pi by five minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में नहीं आता। अब नहीं आता तो लेकर आना पड़ेगा। कैसे लेकर के आएंगे ध्यान से देखना। तो यहां पर बेटा हम साइन थ्री पाई बाई फाइव है, इसको बेटा मैं लिख सकता हूं sine of pi minus two pi by five. भाई तीन पाई बटे पांच है, इसको हम पाई माइनस दो पाई बटे पांच लिख सकते हैं, ठीक है। अब sine pi minus theta sine theta होता है, तो क्या sine two pi by five. Okay, अब आप मुझे ये बताइए कि क्या two pi by five minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में आता है? बताइए बेटा, क्या two pi by five minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में आता है? यस और नो। देखिए ये हो जाएगा बहत्तर डिग्री, बहत्तर डिग्री माइनस नब्बे से नब्बे के बीच में आता है। तो अतः Sine inverse of sine, देखो साइन तीन पाई बटे पाँच है, इसकी जगह साइन दो पाई बटे पाँच हो जाएगा एंड इसका आंसर आ जाएगा टू पाई बाई फाइव। तो ये बच्चों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। इस तरीके से बेटा ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करने। ऐसे क्वेश्चन बेटा आपसे बोर्ड्स में भी पूछे जा सकते हैं और साथ में प्रतियोगी परीक्षाओं में भी पूछे जा सकते हैं। तो इसका आंसर होगा टू पाई बटे पाँच। उम्मीद है मुझे सभी बच्चों को ये पहला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था। हाँ जी बेटा, ये आसान क्वेश्चन है, टफ तो अभी आएंगे आगे, ठीक है, ये तो आसान है। क्लियर एवरीवन, समझ गए सारे बच्चे, समझ गए बेटा? आखिर ऐसी कोई चीज है जो Deepak Sir आपको समझा ना सके बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, समझ गए ना सारे बच्चे, क्लियर? चलिए अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है बेटा, यहां पर दिया गया tan inverse of one minus x बटे वन प्लस एक्स बराबर एक बटे दो टेन इनवर्स एक्स, जहां एक्स ग्रेटर देन जीरो है, को एक्स के लिए हल कीजिए। मतलब हमें एक्स का मान ज्ञात करना है। देखिए बेटा कैसे याद करेंगे। यहां पर देखिए बच्चों, हमें लिखा, हमारे पास लिखा हुआ है tan inverse of one minus x बटे वन प्लस एक्स, ये बराबर है एक बटे दो टेन इनवर्स एक्स के, ठीक है। अब देखो बेटा, आप सबने टेन इनवर्स में एक फॉर्मूला पढ़ा है कि tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई, ये बराबर होता है tan inverse x minus tan inverse y के। क्या tan inverse of x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई बराबर होता है tan inverse x minus tan inverse y के। अब इसी फॉर्मूले का हम यहां पर प्रयोग करेंगे। आप ऐसे सोचिए कि x की जगह पर एक है, y की जगह पर x है, तो वही की वही चीज लिखी हुई है, ठीक है। तो यहां पर लगाएंगे, ये हो जाएगा tan इनवर्स एक माइनस टेन इनवर्स एक्स बराबर एक बटे दो टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा। समझ में आया या नहीं आया बेटा? ये जो लाइन है ना, यही इंपॉर्टेंट है। यदि ये समझ में आ गई तो फिर क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन बिल्कुल हलवा है। जी हाँ बेटा, बिल्कुल हलवे की तरह है ये, ठीक है।
सर जी 72 कैसे आए हैं? बेटा 72 ऐसे आए हैं कि 2 पाई बाई फाइव का मान कितना होगा जरा देखो, दो पाई बटे पाँच ये हो जाएगा दो बटे पाँच गुणा एक सौ अस्सी डिग्री, पाँच से काटोगे छत्तीस डिग्री, छत्तीस दूनी कितना होता है बहत्तर डिग्री, बस बहत्तर डिग्री माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में है। ओके अभिषेक, चलिए ये नहीं आया समझ में, नहीं आया बेटा तो आप बेटा वही हो जिसने पिछली क्लास को अच्छे से अटेंड नहीं किया। पिछली क्लास में मैंने आपको बताया कि tan inverse of x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई बराबर होता है tan inverse x minus tan inverse y के, ठीक है। अब यहां पर x की जगह लिखा हुआ है एक, y की जगह लिखा हुआ है x, देख लो चाहे tan inverse one minus x बटे वन प्लस एक्स हो जाएगा। तो x की जगह तो एक है, y की जगह x है, तो यहां पर मान रखा तो क्या tan इनवर्स एक माइनस tan इनवर्स एक्स बराबर दे रखा है एक बटे दो tan इनवर्स एक्स के। क्लियर? क्लियर बेटा? क्लियर सभी बच्चों को? अच्छा, अब इसके बाद देखिए बेटा tan इनवर्स एक्स को मैं उधर भेज देता हूं, यहां पर हो गया tan इनवर्स एक, इसका मान हो जाएगा पाई बाई फोर बराबर tan इनवर्स एक्स उधर जाएगा तो आधा पहले ही है, एक और आ गया तो हो गया तीन बटे दो tan इनवर्स एक्स। अब दो एक कम दो, दो दूनी चार, सो tan इनवर्स एक्स बराबर हो जाएगा पाई बाई सिक्स, तो x बराबर होगा tan pi by six and tan pi by six का मान होता है एक बटे वर्गमूल तीन, तो x का मान क्या आ जाएगा बेटा, एक बटे वर्गमूल तीन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, एक बटे वर्गमूल तीन, ठीक है। हाँ बेटा हाँ, आप लोगों ने अपनी क्लास के बच्चों को बोला होगा तो शायद हो सकता है कि वो आए हों, ठीक है। क्लियर बेटा, ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया सभी को? Tan inverse one minus x minus tan inverse one plus x. अरे tan इनवर्स बेटा ऐसा कोई फॉर्मूला थोड़ी होता है, क्या बात कर रहे हो यार आप। मुझे ये बताओ विपिन सिंह फिजिक्स, आपको ये फॉर्मूला किसने पढ़ाया? महात्मा गांधी, मुझे ये बताओ कि आपको ये फॉर्मूला किसने पढ़ाया बेटा? हम्म, चलिए, हेलो सोनू प्रजापति, हेलो बेटा, हेलो। क्लियर सही बच्चों को ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया बेटा? यहां पर पहले हमने यहां पर ये वाला फॉर्मूला लगाया, देन ये बन गया, इसके अंदर पक्षांतरण कर दिया, मान रख दिया, ये हो गया टेन बाई सिक्स बराबर पाई बाई सिक्स आ गया, तो एक्स का मान आ गया एक बटे वर्गमूल तीन। ठीक है, नहीं भाई ऐसे नहीं लिखते, ठीक है। चलिए भाई अब चलते हैं बेटा अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि कॉट इनवर्स ऑफ वर्गमूल वन plus sine x plus वर्गमूल वन माइनस साइन एक्स बटे वर्गमूल one minus one plus sine x minus वर्गमूल वन माइनस साइन एक्स बराबर होगा एक्स बटे दो के, जहां पर एक्स जीरो से पाई बाई फोर के बीच में होगा। ये बेटा हमें यहां पर सिद्ध करना है, ठीक है। अब देखिए बच्चों हम इसको कैसे सिद्ध करेंगे, इसे बेटा हम कैसे सिद्ध करेंगे ध्यान से आप समझिएगा, ठीक है। तो बेटा ध्यान से देखो, हमें यहां पर एक तो लिखना है वन प्लस साइन एक्स का मान और एक लिखना है वन माइनस साइन एक्स का मान। देखिए कैसे लिखेंगे बेटा, वन को मैं लिख रहा हूं साइन स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस कॉस स्क्वायर एक्स बटे दो। भाई sine square x plus cos square x क्या होता है, एक होता है, तो मैंने इस एक को लिख दिया साइन स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस कॉस स्क्वायर एक्स बटे दो। एक्स बटे दो क्यों लिखा है अभी थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अच्छा साथ में प्लस साइन एक्स लिखा हुआ है तो साइन एक्स को मैं लिख रहा हूं टू साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो, ऐसे बेटा मैंने इसको लिख दिया, ठीक है। अब देखिए ये हो गया a square plus b square plus two a b, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो यहां से बेटा ये बन जाएगा साइन एक्स बटे दो प्लस कॉस एक्स बटे दो का होल स्क्वायर, ये हो गया वन प्लस साइन एक्स, ठीक है। अब चूंकि बेटा x जीरो से पाई बाई फोर के बीच में है तो हम यदि इसका वर्गमूल लेंगे, वर्गमूल वन प्लस साइन एक्स, तो ये बराबर हो जाएगा साइन एक्स बटे दो प्लस कॉस एक्स बटे दो के, इसके बेटा ये बराबर हो जाएगा।
सोनू को बोला था क्या वो क्लास करने आया है? हाँ बेटा एक सोनू आया तो है, एस सेट सीरीज करके आया है एक सोनू, आजमगढ़ का लाडला आया तो है बेटा सोनू एक, ठीक है। तो ये बेटा हमारे पास हो जाएगा। अच्छा ऐसे ही वन माइनस साइन एक्स देखिए क्या होगा बेटा, यहां पर वन को लिखूंगा मैं साइन स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस कॉस स्क्वायर एक्स बटे दो माइनस साइन एक्स को हम लिखेंगे टू साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो, ऐसे बेटा इसको लिख देंगे, ठीक है। अब यहां पर बेटा x हमारा जीरो से पाई बाई फोर के बीच में है, x क्या है जीरो से पाई बाई फोर के बीच में, सो x बाई टू क्या होगा, ये बेटा जीरो से पाई बाई एट के बीच में हो जाएगा। अब यदि x बाई टू जीरो से पाई बाई एट के बीच में है तो उस केस में बेटा कॉस एक्स बटे दो साइन एक्स बटे दो से बड़ा होगा। तो यहां पर हम लिखेंगे वन माइनस साइन एक्स बराबर कॉस एक्स बटे दो माइनस साइन एक्स बटे दो का होल स्क्वायर। इसको बेटा मैं ऐसे लिख देंगे। आपको याद होगा बेटा पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था कि A square plus B square minus two A B ये बराबर होता है ए माइनस बी के होल स्क्वायर के। कब? जब ए बी से बड़ा हो। अब यदि बी ए से बड़ा है तो ये होता है बी माइनस ए के होल स्क्वायर के। ये छोटी छोटी बातें हैं जो कि आपके स्कूल टीचर ने आपको नहीं बताई होंगी, मैं आपको बेटा बता रहा हूं क्योंकि इनसे ही चेंजेज आते हैं। ओके, हाँ बेटा प्रत्येक दिन आपकी क्लास चलेंगी, ठीक है। ये फॉर्मूला तो बेटा आपको बचपन से याद होगा, बट ये कंडीशन आपको याद नहीं होंगी, ये कंडीशन आपको किसी टीचर ने नहीं बताई होंगी, केवल Deepak Sir आपको बता रहे हैं क्योंकि बहुत ही गहराई की चीजें हैं बेटा ये। ओके, तो यहां से बेटा ये बन जाएगा। अब देखिए वर्गमूल वन माइनस साइन एक्स ये बराबर होगा कॉस एक्स बटे दो माइनस साइन एक्स बटे दो के, ये बेटा बन जाएगा, ठीक है। अच्छा बस अब यहां पर मान रख दो तो हमारे पास क्या आ जाएगा, देखो एल एच एस में क्या आएगा, एल एच एस बराबर कॉट इनवर्स ऑफ क्या लिखा होगा? वर्गमूल वन प्लस साइन एक्स, तो इसकी जगह साइन एक्स बटे दो प्लस कॉस एक्स बटे दो, साइन एक्स बटे दो प्लस कॉस एक्स बटे दो, फिर प्लस का साइन है वर्गमूल वन माइनस साइन एक्स, तो हो गया प्लस का कॉस एक्स बटे दो माइनस साइन एक्स बटे दो बटे में। अब यहां पर वर्गमूल वन प्लस साइन एक्स है तो ये हो जाएगा साइन एक्स बटे दो प्लस कॉस एक्स बटे दो, ठीक है। इसके बाद माइनस वर्गमूल वन माइनस साइन एक्स है तो हो जाएगा माइनस कॉस एक्स बटे दो minus minus plus sine x बटे दो, ये बेटा यहां पर बन जाएगा, ठीक है, ये यहां पर आ जाएगा। ओके बेटा, अब देखिए बच्चों यहां से बेटा साइन एक्स बटे दो से साइन एक्स बटे दो कट जाएगा, कॉस एक्स बटे दो से कॉस एक्स बटे दो कट जाएगा, तो क्या आ जाएगा देखो, ये हो गया cot inverse of cos x बटे दो कॉस एक्स बटे दो टू कॉस एक्स बटे दो, साइन एक्स बटे दो साइन एक्स बटे दो टू साइन एक्स बटे दो हो जाएगा। यहां पर दो से दो गया, कॉस बटे साइन कॉट हो जाएगा, तो क्या cot inverse of cot x बटे दो। अब यहां पर बेटा एक्स बटे दो जीरो से पाई बाई एट के बीच में है, तो ये हमारे पास एक्स बटे दो के बराबर आ जाएगा। और देखिए यही हमें इस प्रश्न में सिद्ध करना था, तो ये बेटा हमने सिद्ध कर दिया, हेंस प्रूफ। ओके बच्चों, इस तरीके से बेटा आपको इस प्रश्न को हल करना था। क्लियर है सभी को, समझ में आ गया बेटा? ऐसे आपको इस प्रश्न को हल करना था। देखिए क्या किया हमने बेटा, सबसे पहले सबसे पहले हमने वन प्लस साइन एक्स का मान निकाला। अब वन प्लस साइन एक्स बराबर हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस कॉस स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस टू साइन एक्स बटे दो कॉस एक्स बटे दो। ये बन गया बेटा a square plus b square plus two a b. ये हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, मतलब साइन एक्स बटे दो प्लस कॉस एक्स बटे दो का होल स्क्वायर। फिर हमने वर्गमूल वन प्लस साइन एक्स का मान निकाला, ये बराबर हो गया साइन एक्स बटे दो प्लस कॉस एक्स बटे दो। देन इसके बाद हमने वन माइनस साइन एक्स का मान निकाला, तो वन माइनस साइन एक्स को हमने ऐसे लिख दिया, इसको बेटा ऐसे लिख दिया। ऐसे क्यों लिखा हमने, साइन एक्स बटे दो माइनस कॉस एक्स बटे दो का होल स्क्वायर क्यों नहीं लिखा? उसका कारण बेटा ये था क्योंकि हम जानते हैं a square plus b square minus two a b बराबर होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, कब? जब ए बी से बड़ा हो। ओके, तो यहां से बेटा ये हमारे पास बन जाएगा वर्गमूल लेने पर, ये हमारे पास हो जाएगा। ओके, फिर हमने मान रख दिए, बस आंसर आ गया, क्लियर।
नहीं बेटा, क्लास तो आपकी छह बजे चलेगी। कॉस साइन से बड़ा ऐसे हुआ बेटा, क्योंकि यहां पर देखो x जीरो से पाई बाई फोर के बीच है, तो x बाई टू जीरो से पाई बाई एट के बीच होगा। अब जीरो से पाई बाई एट के बीच में कॉस बड़ा होता है, साइन बड़ा होता है? कॉस बड़ा होता है, कॉस बड़ा होता है बेटा। जीरो से पाई बाई एट में कॉस बड़ा होता है भाई, कॉस जीरो का मान एक होता है, जबकि साइन जीरो का मान जीरो होता है। कॉस पाई बाई सिक्स का मान बेटा वर्गमूल तीन बटे दो होता है, जबकि साइन पाई बाई सिक्स का मान एक बटे दो होता है। तो कौन बड़ा है, कॉस या साइन? कॉस। ठीक है, चलिए अब चलते हैं बेटा हम अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि टेन इनवर्स ऑफ वर्गमूल वन प्लस एक्स माइनस वर्गमूल वन माइनस एक्स बटे वर्गमूल वन प्लस एक्स प्लस वर्गमूल वन माइनस एक्स बराबर होगा pi by four minus one by two cos inverse x के। ठीक है, अब देखिए बेटा हम इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे। राम राम बेटा, राम राम। हरिंदर कुशवाहा राम राम। चलिए अब देखो बेटा इस प्रश्न को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहां पर बेटा सबसे पहले हम एल एच एस ले लेते हैं। एल एच एस लेने पर अब एल एच एस में मेरे प्यारे बच्चों हमें दे रखा है एल एच एस बराबर टेन इनवर्स ब्रैकेट वर्गमूल वन प्लस एक्स माइनस वर्गमूल वन माइनस एक्स बटे वर्गमूल वन प्लस एक्स प्लस वर्गमूल वन माइनस एक्स, ये बेटा हमें दे रखा है। ठीक है, अब जब भी, भी बेटा आपको one plus x one minus x दिखे ना, तुरंत वहां पर आप मानो, क्या माने सर? भाई गणित की देखो खूबसूरती है सर, क्या खूबसूरती है इसकी, हमें तो कोई दिखाई नहीं देती बेटा। इसकी खूबसूरती ये है कि जब भी आपको कुछ भी मानना हो ना, आप बड़े ही आराम से मान सकते हो। ठीक है, तो माना, ठीक है, क्या मान रहे हैं हम यहां पर? माना x बराबर है cos टू थीटा, ये बेटा मैंने मान लिया। ठीक है, अब देखो वन प्लस एक्स क्या होगा, तो ये हो जाएगा one plus cos two theta और ये बराबर होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा के। ठीक है, अब यहां से वर्गमूल वन प्लस एक्स क्या होगा, तो ये बराबर हो जाएगा वर्गमूल दो कॉस थीटा के बराबर।
वर्गमूल दो कॉस थीटा के बेटा ये बराबर हो जाएगा। ओके, इसके बराबर हो जाएगा। अच्छा, अब आगे चलो, वन माइनस एक्स क्या होगा, ये हो जाएगा one minus cos two theta and one minus cos two theta क्या होता है, ये होता है बेटा टू साइन स्क्वायर थीटा के बराबर। तो यहां से वर्गमूल वन माइनस एक्स बराबर होगा वर्गमूल दो साइन थीटा, ये बेटा हमारे पास बन जाएगा। ओके, ये हमारे पास आ जाएगा। बस अब इन मानों को यहां पे रख दो, तो एल एच एस बराबर होगा टेन इनवर्स ऑफ वर्गमूल वन प्लस एक्स वर्गमूल दो कॉस थीटा माइनस वर्गमूल वन माइनस एक्स, तो ये हो गया वर्गमूल दो साइन थीटा बटे वर्गमूल वन प्लस एक्स, तो हो गया वर्गमूल दो कॉस थीटा प्लस वर्गमूल वन माइनस एक्स यानी वर्गमूल दो साइन थीटा बन जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद यहां पर बेटा हम वर्गमूल दो कॉस थीटा का अंश व हर में भाग लगाते हैं। कम समय की क्लास लिए ताकि आपको खाना पकाना है। अरे बेटा बारहवीं की बोर्ड क्लास चल रही है, अब तो ये चीज़ें छोड़ दो यार, घर वालों को समझाओ बेटा, समझाओ। सर आपने कॉस, बहुत सही क्वेश्चन पूछा बच्चे ने कि सर आपने x बराबर कॉस टू थीटा ही क्यों माना, कुछ और भी तो मान सकते थे। बेटा देखो, मैंने x बराबर कॉस टू थीटा इसलिए माना क्योंकि मुझे one plus cos two theta and one minus cos two theta के फॉर्मूले मालूम है। आप कुछ और सोचो क्या मानते जिसके फॉर्मूले आपको मालूम है, जिसका आप वर्गमूल आराम से कर सको। ठीक है, तो इन चीज़ों में जब भी आपको इस टाइप की चीज़ें दे रखी हो ना, तो आपको यही प्रतिस्थापन करना है, x बराबर कॉस टू थीटा। ओके, चलिए अब यहां पर बेटा हम वर्गमूल दो कॉस थीटा से अंश और हर को भाग देने पर देखिए बेटा क्या हो जाएगा, यहां से हमारे पास एल एच एस बराबर होगा टेन इनवर्स ब्रैकेट, भाग दीजिए तो हो गया वर्गमूल दो कॉस थीटा बटे वर्गमूल दो कॉस थीटा माइनस वर्गमूल दो साइन थीटा बटे वर्गमूल दो कॉस थीटा बटे वर्गमूल दो कॉस थीटा बटे वर्गमूल दो कॉस थीटा प्लस वर्गमूल दो साइन थीटा बटे वर्गमूल दो कॉस थीटा, ये हमारे पास बन जाएगा। ठीक है, अब देखिए बेटा, इससे ये कट गया, वर्गमूल दो से वर्गमूल दो कट गया, इससे ये कट गया, वर्गमूल दो से वर्गमूल दो कट गया। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, बराबर में टेन इनवर्स, यहाँ हो गया वन माइनस साइन बटे कॉस टेन, तो वन माइनस टेन थीटा बटे यहाँ पर वन प्लस साइन बटे कॉस टेन हो जाएगा, वन प्लस टेन थीटा हो जाएगा। ठीक है, ये आ गया बेटा L H S. L H S बराबर tan inverse of one minus tan theta बटे वन प्लस टेन थीटा, ये बेटा बन जाएगा। ठीक है, अब यहां से बेटा इसको हम लोग लिख सकते हैं tan inverse of x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई, ये हो जाता है tan inverse x minus tan inverse y, तो tan inverse one minus tan inverse of tan theta, ये बेटा हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, अब टेन इनवर्स एक का मान तो होता है पाई बाई फोर। अब बीमारी खड़ी हो जाती है यहां पर, मुझे ये तो पता ही नहीं है कि थीटा क्या है बेटा, हमें ये तो मालूम ही नहीं है कि थीटा कितना है। तो देखिए इसी के लिए यहां पर ये कंडीशन दे रखी है, क्वेश्चन में जो भी इंफॉर्मेशन दे रखी है ना बेटा वो सारी काम की है। ठीक है, यहां पर देखिए हमें x दे रखा है बेटा माइनस एक बटे वर्गमूल दो से एक के बीच। ठीक है, अब x बराबर हमने क्या माना, कॉस टू थीटा, तो इसका मतलब कॉस टू थीटा का मान एक से माइनस एक बटे वर्गमूल दो के बीच में होगा। तो इसका मतलब टू थीटा का मान कहां से कहां होगा, सोचो बेटा, टू थीटा का मान कहां से कहां तक होगा। तो देखो कॉस टू थीटा का मान जीरो से एक के बीच है, इसका मतलब टू थीटा का मान जीरो से पाई बाई टू के बीच में होगा। ठीक है, साथ में माइनस एक बटे वर्गमूल दो भी है। ठीक है, माइनस एक बटे वर्गमूल दो भी है, तो इसका मतलब हम यहाँ पे लिख सकते हैं टू थीटा का मान जीरो से जीरो से थ्री पाई बाई फोर के बीच में हो जाएगा। तो थीटा का मान क्या होगा, जीरो से थ्री पाई बाई एट के बीच में हो जाएगा। ठीक है, जीरो से थ्री पाई बाई एट के बीच में हो जाएगा। ओके बेटा, ठीक है, तो इस रेंज में बेटा tan inverse of tan theta क्या होगा, थीटा होगा, तो ये थीटा बन जाएगा। ठीक है, अब यहां पर देखिए बेटा थीटा क्या होगा, यहां पर थीटा देखिए क्या होगा, तो टू थीटा बराबर होगा कॉस इनवर्स एक्स के, तो थीटा हो जाएगा one by two cos inverse x के बराबर। थीटा क्या होगा, one by two cos inverse x होगा। बस यहां पर मान रख दो, तो हमारे पास देखिए एल एच एस क्या आ गया, एल एच एस बराबर pi by four minus one by two cos inverse x हो जाएगा। ये बेटा हमारे पास हो जाएगा pi by four minus one by two cos inverse x, और यही हमें यहाँ पर सिद्ध करना था। देख लीजिए बेटा, यही हमें यहाँ पर सिद्ध करना था। ठीक है, तो हेंस प्रूफ। इस तरीके से बच्चों आपको इस प्रश्न को सॉल्व करना था। ठीक है, क्लियर बेटा, ऐसे आपको इस प्रश्न को सॉल्व करना था। एक बार फिर से समझा रहा हूं, ध्यान से देख लो, समझ लो। हमने सबसे पहले एल एच एस को लिया, ये बेटा हमारे पास एल एच एस था। यहां पर मैंने माना x बराबर कॉस टू थीटा है, तो वन प्लस एक्स बराबर हो गया one plus cos two theta, और हम जानते हैं one plus cos two theta बराबर होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा के, तो वर्गमूल वन प्लस एक्स बराबर हो गया वर्गमूल दो कॉस थीटा। अब वन माइनस एक्स बराबर हो गया one minus cos two theta के, तो ये one minus cos two theta होता है टू साइन स्क्वायर थीटा के बराबर, तो वर्गमूल वन माइनस एक्स बराबर हो जाएगा वर्गमूल दो साइन थीटा के बराबर। ये बन गया। अब एल एच एस में मान रखा हमने तो ये हो गया। फिर मैंने यहाँ पर अंश व हर में वर्गमूल दो कॉस थीटा से भाग लगाया तो हमारे पास ये आ गया। अब tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई, ये होता है tan inverse x minus tan inverse y के बराबर, तो एक्स की जगह एक, वाई की जगह पर टेन थीटा। ठीक है, अब बेटा टेन इनवर्स एक का मान तो पाई बाई फोर होता है। अब tan inverse of tan theta क्या होगा, तो थीटा कहाँ से कहाँ तक है, तो यहाँ पर बोला गया है कि x minus one by root two से वन के बीच है। अब x क्या है, कॉस टू थीटा, दोनों तरफ हमने कॉस इनवर्स लिया, ठीक है, कॉस इनवर्स लेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो से टू थीटा क्या आएगा, जीरो से थ्री पाई बाई फोर के बीच में, क्योंकि cos inverse of minus one by root two का मान थ्री पाई बाई फोर होता है, इसलिए ये हो जाएगा। ठीक है, अच्छा फिर उसके बाद थीटा जीरो से थ्री पाई बाई एट के बीच में हो जाएगा। अब इसके बीच में tan inverse of tan theta theta के बराबर होगा, तो ये थीटा हो गया। अब थीटा क्या हो जाएगा, टू थीटा बराबर कॉस इनवर्स एक्स, थीटा बराबर one by two cos inverse x हो जाएगा। तो मान रख दिया, ये आंसर आ गया, सिंपल। टेलीग्राम चैनल नेम बेटा, टेलीग्राम चैनल नेम है Deepak Sir Maths, ठीक है।
Deepak sir maths है बेटा टेलीग्राम चैनल नेम, ठीक है। चलिए बेटा अब अगले उदाहरण पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, यदि टेन इनवर्स एक्स माइनस एक बटे एक्स माइनस दो plus tan inverse x plus एक बटे एक्स प्लस दो बराबर पाई बाई फोर है तो हमें एक्स का मान ज्ञात करना है। बेटा ये क्वेश्चन मैंने आपको कल भी दिया था करने के लिए, चलिए मैं आपको इस वाले क्वेश्चन को करवाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, हमें बेटा tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगाना है। तो क्या tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई, ये बेटा बन जाएगा, बराबर हो गया पाई बाई फोर के, ठीक है। तो यहाँ पर लघुत्तम कितना आएगा, x माइनस दो गुणा एक्स प्लस दो, इस टेन इनवर्स को तो उधर भेज दो, तो यहाँ पर हो गया x माइनस दो गुणा x प्लस में दो, ये हमारे पास होगा x माइनस एक गुणा x प्लस दो प्लस x प्लस एक गुणा गुणा x माइनस दो बटे में ये मेरे पास होगा x माइनस दो गुणा x प्लस दो, यहां पर होगा बेटा x माइनस दो गुणा x प्लस दो माइनस x माइनस एक गुणा x प्लस एक, ठीक है, बराबर हो जाएगा टेन पाई बाई फोर के, एंड टेन पाई बाई फोर का मान बेटा एक के बराबर होगा, ठीक है। अब देखिए इससे ये कट जाएगा, गुणा करेंगे तो ये मेरे पास बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस एक्स, तो प्लस का एक्स माइनस दो प्लस एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस का एक्स तो माइनस का एक्स माइनस दो बटे यहां पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस चार माइनस एक्स स्क्वायर प्लस एक बराबर बेटा एक बन जाएगा। यहां पर ये कट गया, ये कट गया, तो दो एक्स स्क्वायर माइनस चार बराबर हो जाएगा माइनस चार प्लस एक माइनस तीन, तो यहाँ माइनस तीन हो जाएगा। तो दो एक्स स्क्वायर बराबर चार में से तीन गए एक, एक्स स्क्वायर बराबर वन बाई टू हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर वन बाई टू हो जाएगा। तो यहां से बेटा एक्स बराबर हो जाएगा plus minus one by root two, ये हमारे पास एक्स का मान आ जाएगा। प्लस माइनस होगा बेटा, ध्यान रहे, दोनों ही मान संभव हैं, प्लस का वन बाई रूट टू भी संभव है और माइनस का वन बाई रूट टू भी बेटा संभव है, ठीक है। प्लस का वन बाई रूट टू भी संभव है और माइनस का वन बाई रूट टू भी संभव है।
क्लियर बच्चों, ऐसे आपको बेटा इस प्रश्न को हल करना था। चलिए अब अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है, यहां पर बेटा हमें इसका मान ज्ञात करना है। अब देखिए कैसे ज्ञात करेंगे। इसके लिए बेटा सबसे पहले मैं साइन इनवर्स तीन बटे पांच है, इसको बेटा मैं रूपांतरणीय गुणधर्म की सहायता से टेन इनवर्स में बदलूंगा, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स तीन बटे चार एंड कॉट इनवर्स तीन बटे दो, इसको भी मैं टेन इनवर्स में बदलूंगा तो हो गया टेन इनवर्स दो बटे तीन। अब ये क्वेश्चन हमारा बनेगा टेन ऑफ टेन इनवर्स तीन बटे चार प्लस टेन इनवर्स दो बटे तीन। अब यहां पर बेटा हम tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगाएंगे, तो क्या tan of tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई, ये बन जाएगा। तो यहां से बेटा लघुत्तम आएगा बारह, tan of tan inverse x x होता है तो एक्स लिख रहा हूं डायरेक्ट, बारह आ गया, चार तीन बारह, तीन तीन नौ प्लस तीन चौके बारह, चार दूनी आठ बटे यहाँ पर बारह लघुत्तम आया तो बारह माइनस तीन दूनी छः बटे बारह, बारह से बारह गया, नौ आठ सत्रह बटे में छः, ये बेटा हमारा आंसर आ जाएगा। ऐसे बेटा आपको इस प्रश्न को हल करना था, सत्रह बटे छः बेटा राइट आंसर होगा। ठीक है, अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न बेटा सिद्ध कीजिए कि साइन इनवर्स तीन बटे पाँच माइनस साइन इनवर्स आठ बटे सत्रह बराबर होगा कॉस इनवर्स चौरासी बटे पचासी के। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर बेटा हम sine inverse x minus sine inverse y का फॉर्मूला लगाएंगे, तो एल एच एस बराबर हो जाएगा sine inverse sine inverse x minus sine inverse y बराबर होता है साइन इनवर्स एक्स वर्गमूल one minus y square minus y वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये बेटा बन जाएगा। यहां से बेटा ये हो जाएगा साइन इनवर्स तीन बटे पांच गुणा वर्गमूल वन माइनस आठ बटे सत्रह का वर्ग है, तो ये हो जाएगा बेटा सत्रह का वर्ग माइनस आठ का वर्ग बटे सत्रह का वर्ग, तो यहां बचेगा पंद्रह बटे सत्रह माइनस ये हो गया आठ बटे सत्रह गुणा यहाँ होगा पाँच का वर्ग माइनस तीन का वर्ग बटे पाँच का वर्ग, तो ये हो जाएगा चार बटे में पाँच। ठीक है, तो यहाँ से ये बन जाएगा साइन इनवर्स सत्रह पंजे पचासी तो पंद्रह तीन पैंतालीस माइनस आठ चौके बत्तीस बटे में पचासी। तो ये हो गया बेटा साइन इनवर्स तेरह बटे पचासी, ये हमारे पास हो जाएगा। ठीक है, अब इसको बदलना है बेटा मैं कॉस इनवर्स में, तो कॉस इनवर्स में बदलेंगे हो जाएगा कॉस इनवर्स चौरासी बटे पचासी, और यही बेटा मुझे सिद्ध करना था। सर कैसे बदला आपने कॉस इनवर्स में? ऐसे बदला बेटा कि मैंने साइन इनवर्स तेरह बटे पचासी इसको मान लिया थीटा, सो साइन थीटा बराबर हो गया तेरह बटे पचासी के। साइन क्या होता है? लंब बटे कर्ण। ये मान लो थीटा है तो ये लंब, ये कर्ण, ये हो गया आधार, ये तेरह है, ये पचासी है, पाइथागोरस लगाओगे ये चौरासी हो जाएगा। तो यहाँ से कॉस थीटा बराबर हो जाएगा आधार बटे कर्ण यानी चौरासी बटे पचासी, तो थीटा बराबर कॉस इनवर्स चौरासी बटे पचासी आ जाएगा। तो ऐसे बेटा आपको ये प्रश्न हल करना था। ठीक है, चलिए अब अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है, यहाँ पर हमें sine of two tan inverse two by three plus cos of tan inverse वर्गमूल तीन का मान ज्ञात करना है। ठीक है, अब देखिए बेटा इस प्रश्न को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर बेटा पहले मैं मानूंगा, माना टेन इनवर्स दो बटे तीन बराबर है थीटा के, तो यहां से टेन थीटा बराबर होगा दो बटे तीन के। ओके, अब ये क्वेश्चन क्या बनेगा, तो ये बन जाएगा बेटा sine two theta plus cos of बेटा टेन इनवर्स वर्गमूल तीन, टेन इनवर्स वर्गमूल तीन का मान क्या होगा, ये हो जाएगा बेटा पाई बाई थ्री, क्योंकि टेन पाई बाई थ्री का मान होता है वर्गमूल तीन, तो टेन इनवर्स वर्गमूल तीन पाई बाई थ्री हो जाएगा। अब यहां पर देखिए साइन टू थीटा क्या होता है, टू टेन थीटा बटे one plus tan square theta plus cos pi by three का मान वन बाई टू होता है। ओके बेटा, अब यहां पर देखिए यहां पे मान रखेंगे तो ये हो गया दो गुणा टेन थीटा का मान आया दो बटे तीन बटे वन प्लस चार बटे नौ प्लस वन बाई टू हो जाएगा। नौ लघुत्तम ले लेंगे तो नौ लघुत्तम लिया, ये हो गया चार बटे में तीन, यहां से हो जाएगा चार बटे तीन बटे नौ और चार तेरह बटे नौ प्लस वन बाई टू, तीन कम तीन, तीन तीन नौ, तो ये हो गया बारह बटे तेरह प्लस वन बाई टू, लघुत्तम आ जाएगा छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, बारह दूनी चौबीस प्लस तेरह दूनी छब्बीस, तेरह कम तेरह, तो चौबीस तेरह सैंतीस बटे में छब्बीस, ये बेटा आंसर आ जाएगा इस प्रश्न का। ठीक है, तो ये थे बेटा आपके प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पर आधारित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
ओके बच्चों, चलिए चलिए बेटा अब आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं। समय हो गया आपकी आज की क्विज का, तो सही बच्चे तैयार हो जाएंगे क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है आज के क्विज का पहला प्रश्न, जो कि बेटा ये है। बताइए बच्चों इसका मान क्या होगा? Tan square of sec inverse three plus cot square of cosec inverse दो का मान क्या होगा? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बताइए इसका मान क्या होगा। देखते हैं कौन सा बच्चा इसका सही आंसर देता है। हिंट मैं आपको दे देता हूं बेटा, आपने दसवीं क्लास में टेन स्क्वायर थीटा और कॉट स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला पढ़ा है। तीन सर्वसमिकाएं पढ़ी थी आपने दसवीं क्लास में, तो उन्हीं में से किसी दो का को उपयोग करना है, बस इतनी हिंट काफी है। सर मान भूल जाते हैं, कैसे भूल जाते हो यार? मान टेबल याद नहीं हुई कि बेटा बारहवीं क्लास में आ गए आप लोग यार। टेबल याद करने की ट्रिक बताई गई होगी बेटा आपको बारहवीं क्लास, जब आप दसवीं क्लास में होगे तब, ग्यारहवीं में भी बताई गई होगी। देखो इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो बेटा टेन स्क्वायर थीटा होता है sec square theta, tan square theta बराबर होता है सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक, एंड कॉट स्क्वायर थीटा बराबर होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस एक के। तो ये बन जाएगा sec square of sec inverse तीन माइनस एक plus cosec square of cosec inverse दो माइनस एक, ये बन जाएगा। अब sec of sec inverse x x होता है तो क्या तीन का वर्ग माइनस एक प्लस ये हो जाएगा दो का वर्ग माइनस एक, तीन का वर्ग नौ माइनस एक प्लस दो का वर्ग चार माइनस एक, तो तेरह में से दो गए तो कितना आएगा ग्यारह। कितना आएगा बेटा ग्यारह आएगा। ठीक है, तो बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, ग्यारह होगा बेटा इसका आंसर। किसी का आंसर नहीं आया, बड़े ही निराश होने की बात है। ग्यारह होगा बेटा इसका आंसर। ठीक है, चलिए अब एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं करने के लिए। ये क्वेश्चन बेटा आप खुद से करिएगा होमवर्क के तौर पर, और इसका जो भी आंसर आए आप प्लीज़ यार मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। ओके, चलिए अब आज की क्लास को बेटा यहीं पे स्टॉप करते हैं। इस तरीके से आज की क्लास में मैंने आपको प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के बोर्ड के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो करवाए। अब आई होप आप सभी को आज की क्लास में काफ़ी मज़ा आया होगा। अब जिन बच्चों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाक से बेटा सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। साथ में जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक करिए एंड शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ।
वहीं जिन बच्चों ने अभी तक मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, जल्दी से बेटा ज्वाइन कर लीजिए, बिकॉज वहीं पर आपको क्लास की पीडीएफ मिलेगी। ओके, अब चलिए आपके Deepak Sir आपसे विदा लेते हैं। जल्दी बेटा हमारी मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय बेटा, bye bye, good night everyone, take care बच्चों, बाय बाय बच्चों, बाय बाय, बाय बेटा।